आप जैसे कर्म करेंगे आपको ग्रह वैसा फल देंगे। अगर किसी बच्चे की kundli में उसके पिता की मृत्यु उसके जन्म के तीन वर्ष के अंदर अंदर हो गई तो ऐसे बच्चे को वंश दोष लगता है। ऐसे घरों के अंदर इंसान गलत चीजों से पैसा कमाने के लिए प्रेरित होता है। ऐसे घर के जो बच्चे होते हैं ना, वो दबते हैं। एक पिता के एक ही संतान को pitra dosh होगा। इंसान को astrology पे भरोसा रखना चाहिए, लेकिन अंधविश्वासी नहीं होना चाहिए।
पिछले एपिसोड की सक्सेस के बाद में हम त्रिशला जी को फिर से लेके आए हैं और आज हम थोड़ा सा डिटेल में जानने वाले हैं अपनी kundli को। पहले मैं सोच रहा था कि हम एक एपिसोड बनाते हैं जहां पर हम जानेंगे किस तरीके से हम अपनी खुद की kundli देख सकते हैं, पर इनसे बात करके मुझे रियलाइज हुआ ये कुछ टाइम में बात करना पॉसिबल नहीं है। फिर हमने डिसाइड किया क्यों ना प्लैनेट्स को स्टडी किया जाए। तो आज हम सबसे पॉपुलर प्लैनेट के बारे में बात करने वाले हैं जो हम लोगों की लाइफ में इम्पैक्ट डालता है, वो है सूर्य। Welcome back Trishala जी।
जय श्री कृष्ण।
जय श्री कृष्ण। तो मुझे थोड़ा सा बताओ इसके बारे में ना, सूर्य क्या है, कैसे काम करता है,
एक बहुत अच्छा गाना है, कुछ तो लोग कहेंगे।
क्या कहेंगे?
ये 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 जो लोग कहेंगे ना, ये कहने वाली आदत आपको कौन से प्लेनेट से आती है? ये कहने वाली आदत आपको सूर्य से आती है। जिसकी भी kundli के अंदर सूर्य कहीं ना कहीं किसी ऐसे ग्रह से या तो नजर में आ रहा होगा या संबंध बना रहा होगा या उसके नक्षत्र में आ रहा होगा, जो कि हम मानते हैं कि अच्छे ग्रह नहीं हैं, जैसे कि राहु, जैसे कि केतु। अगर इनके साथ कहीं भी सूर्य का संबंध स्थापित हो रहा है तो ऐसे लोग दूसरों के ऊपर कटाक्ष बहुत जल्दी करते हैं। ऐसे लोगों को दूसरों के बारे में बोलने का बहुत ज्यादा शौक होता है, चाहे उन्हें पता है पूरी बात या नहीं पता है, वो न्यायाधीश हो जाते हैं। ऐसी कोई बात हुई, अरे हाँ हाँ बिल्कुल ऐसा ही होगा ये व्यक्ति। आपने दोनों पक्ष की बात नहीं सुनी, आपने अपने गुरु को एक्टिव नहीं किया, आपने एक बात को सुना और आपने उस पर अपनी जजमेंट दे दी। ये कौन सा ग्रह कराता है? सूर्य। पिता, पिता जो होता है वो सूर्य है। अब इसके अंदर भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि अगर आपकी kundli के अंदर सूर्य से ही बनता है pitra dosh, वंश दोष, कुल दोष। सूर्य शनि का जैसे जैसे संबंध आपकी kundli में आता जाएगा वैसे वैसे आपको pitra dosh पता लगता जाएगा, वैसे वैसे आपके साथ वंश दोष और कुल दोष पता लगता जाएगा। अगर आपकी हाथ की रेखाएं, अब बहुत सारे लोग कहेंगे हमारे पास तो kundli नहीं है, हमें पता ही नहीं है kundli क्या होती है, कहाँ है। तो अगर आपकी हाथ की रेखा में सूर्य पर्वत पर सबसे नीचे,
सूर्य पर्वत कौन सा हुआ?
ठीक है, सेंटर उंगली के नीचे।
आपके सूर्य पर्वत पर सबसे नीचे, सबसे नीचे आपके तीन लाइन हुई या दो लाइन हुई या एक लाइन हुई, इसको मल्टीप्लाई किया जाता है एक फॉर्मूले के साथ। फॉर्मूला क्या है? 19 into twenty eight plus one zero eight divided by 19 plus 9, और जितनी आपकी ये रेखाएं हैं यहाँ पर, इसको उसके अंदर प्लस करते हैं, तब पता चलता है कि आपके पास pitra dosh है या नहीं है।
मतलब नंबर निकाल के क्या होगा, थोड़ा
नंबर जब हम, ये फिर तो बहुत बड़ी गणित हो जाएगी, बहुत लंबा चौड़ा वो हो जाएगा, पर मेरा सिर्फ छोटा सा इतना आपको बताना है कि kundli के अंदर सूर्य जब जब भी आपके शनि के साथ संबंध बनाते हैं तब तब कहते हैं कि pitra dosh बन गया।
अब ये संबंध का डेफिनेशन क्या है? सूर्य और जो हमारे शनि है वो एक ही हाउस, एक ही हाउस के अंदर बैठे हुए।
राशि में हो, एक ही राशि में हो, एक ही हाउस में हो, आमने सामने बैठे हो, सूर्य शनि के नक्षत्र में हो या शनि सूर्य के नक्षत्र में हो, सूर्य जिस स्थान पे बैठे हो वहां पर शनि का घर हो और शनि का ही नक्षत्र हो।
तो ये शनि का नक्श वो कौन सा है घर?
देखिए क्या है, अब फिर तो मैं आपको पूरी ए टू जेड पूरी kundli समझाने बैठूंगी, उसके लिए हम सीरीज बनाएंगे ना, तो मैं आपको धीरे धीरे बताती जाऊंगी। सबसे पहले हमें ये जानने की जरूरत है कि सूर्य का घर कौन सा है। शनि पर जब हम आएंगे तो हम आपको शनि का बताएंगे। सूर्य का जो घर है वो है सिंह, सिंह राशि जो है वो सूर्य का घर है, और सूर्य जो होते हैं वो मेष राशि में जाकर उच्च के हो जाते हैं। मेष राशि का जो घर है वो उनके लिए उच्च स्थान का काम करता है। तुला राशि में यानी कि उससे ठीक सातवीं राशि के अंदर वो नीच के हो जाते हैं। अब इसके अंदर भी एक बहुत बड़ी गणित है। अगर किसी बच्चे की kundli में उसके पिता की मृत्यु उसके जन्म के तीन वर्ष के अंदर अंदर हो गई, किसी बच्चे की kundli में ऐसा योग है कि भाई इसके जन्म के तीन साल के अंदर इसके पिता की मृत्यु हो जाएगी और वो हो भी गई, तो ऐसे बच्चे को वंश दोष लगता है, ना कि pitra dosh.
थोड़ा एक्सप्लेन करो, pitra dosh और वंश दोष होता क्या है?
pitra dosh जो होता है वो आपको अपने पितरों से प्राप्त होता है। जो आपके पितर हैं, आपके पूर्वज जो रहे हैं, उनके कोई भी ऐसे कर्म है जिसकी वजह से आपको ये श्राप लग गया, या उनकी अच्छी से गति नहीं हुई, या उनके नियमित जो पूजन पाठ वगैरह होने थे वो नहीं हुए, तो घर के अंदर pitra dosh लग गया। pitra dosh जब भी घर के अंदर लगेगा, ऐसे घरों के अंदर हमेशा कलह बहुत रहेंगे, भाई बहन आपस में कभी भी एक दूसरे के साथ जुड़े नहीं रहेंगे। ऐसे घर के अंदर आर्थिक दिक्कतें बहुत ज्यादा रहेंगी। ऐसा नहीं है आमदनी नहीं रहेगी, आमदनी रहेगी लेकिन खर्चे भी हमेशा ज्यादा रहेंगे। ऐसे घर के अंदर बहुत ज्यादा कर्जे बढ़ते चले जाएंगे। ऐसे घर के अंदर बच्चों की उन्नति बहुत आसानी से नहीं हो पाएगी। ऐसे घर के अंदर जो आपस में रहने वाले लोग हैं उनके मानसिक विचार आपस में मेल नहीं खाएंगे, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग एक साथ काम नहीं करेगी।
ऐसे लोगों के घर के अंदर मांगलिक कार्य होने में बहुत कठिनाइयां आएंगी। जैसे अगर हम कोई बर्थडे मना रहे हैं बच्चे के, तो पता लगा कि उसी समय घर के अंदर कोई बात हो गई, किसी की डेथ हो गई, हमारे घर के अंदर बड़ा प्रोग्राम था, नहीं हो पाया, और ऐसा बार बार होता चला जाएगा। मतलब आपके जो मांगलिक कार्य हैं, आपके घर के जो भी आप फंक्शंस करना चाहते हैं या आप अपने घर के अंदर कोई अच्छा काम करना चाहते हैं, उसके अंदर विघ्न बार बार आएंगे और वो हमेशा आपके पोस्टपोन्ड हो जाएंगे। ऐसा नहीं होंगे ही नहीं, होंगे लेकिन वो पोस्टपोन्ड होते चले जाएंगे। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं, ऐसे जिनके ऊपर पितृ दोष होता है, ऐसे जो लोग होते हैं ये अपनी लाइफ के अंदर स्ट्रगल बहुत करते हैं, बहुत ज्यादा स्ट्रगल रहता है। ऐसे लोगों का अब या तो अपने पैतृक घर से कोई भी इनको सुख नहीं मिलता, जैसे कि दादी, दादा, चाचा, चाची, ऐसे लोगों से इनको कोई खास सुख नहीं मिलता। धीरे धीरे करके सब अलग अलग हो जाते हैं, सबको एकजुट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। आप कहो कि भाई पितृदोष का पूजन करा लो, चाचा से कहेंगे वो आएंगे नहीं, ताऊ से कहेंगे वो आएंगे नहीं, कोई हमारी सुनेगा नहीं। हमेशा एक दूसरे पे डाउट्स करना, हमेशा एक दूसरे को लेकर जो है गलत वचन ही बोलना। पब्लिकली एक ही कुल है, एक ही परिवार है, लेकिन पब्लिकली अपने ही वंश के बच्चों के लिए हमेशा बुरी बातें कहना। जैसे आपने देखा होगा कई बार क्या होता है, कुछ कुछ घर में एक भाई का बेटा है, उसके लिए दूसरे भाई के घर से हमेशा समाज में गलत बातें ही जा रही हैं, जबकि वो आपका भी बेटा है, क्योंकि वो आपके भाई का बेटा है। ये pitra dosh के कहीं ना कहीं लक्षण है। अब इसके बाद आते हैं हम वंश दोष पे। वंश दोष के अंदर क्या होता है, आपका वंश आगे बढ़ नहीं पाता। ये सारे सिम्टम्स तो होंगे, ये तो साइड रखिए, साथ में एक और चीज जुड़ जाएगी, उस घर के अंदर वंश कहीं ना कहीं आगे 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 जाकर समाप्ति की तरफ जा रहा होगा। उस घर के अंदर जेंट्स एक पर्टिकुलर एज के बाद खत्म हो जाते हैं। जैसे आप उस घर का पैटर्न ये देखेंगे कि 40 से 50 की आयु के बीच बीच में उस घर के जितने भी जेंट्स हैं उनकी डेथ होती चली जा रही है। मेल्स कम होते चले जाते हैं घर से, फीमेल्स फीमेल्स रह जाती हैं, लड़कियां ही लड़कियां होती हैं, लड़के होते ही नहीं हैं। लड़के होंगे तो उनको कोई ना कोई शारीरिक कष्ट होगा या वो विकलांग होंगे। ये कुल दोष हो गया। शादियां होंगी नहीं, होंगी तो उन शादियों से आगे संतान में बहुत दिक्कत आएगी। संतान हो गई तो वो लड़कियां ही होंगी, लड़के नहीं होंगे। ये वंश दोष हो गया। अब आपका pitra dosh वही है, वंश दोष को हटा दीजिए, ये वाले सिम्टम्स नहीं आते कुल दोष के अंदर। pitra dosh सेम वही है, उसी का एक बहुत बड़ा रूप है कुल दोष। अब कुल दोष में क्या होगा, ऐसे घर के बच्चे हमेशा अपने आप में बहुत दुखी रहेंगे, आर्थिक, मानसिक, शारीरिक। ऐसे घर के बच्चों का हमेशा रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आपको आता हुआ दिखाई देगा। उन्हें अच्छे लाइफ पार्टनर्स नहीं मिलेंगे, मिलेंगे तो कहीं ना कहीं वो उनसे दिक्कत में रहेंगे, परेशानियों में रहेंगे और कहीं ना कहीं उनके द्वारा उनको प्रताड़ना बहुत मिलेगी। जैसे कि लाइफ पार्टनर के थ्रू आपके ऊपर कोई केस हो जाता है, वो आपको किसी केस में फंसा देते हैं या वो आपका सब कुछ बटोर के चले जाते हैं, अपने नाम करा लेते हैं, या आपके घर में जो आप उनके लाइफ पार्टनर होते हैं उनका ही होल्ड होता है। ऐसे बच्चे, ऐसे घर के जो बच्चे होते हैं ना, वो दबते हैं, हर जगह दबाए जाते हैं, केवल रिलेशनशिप में नहीं, अगर वो काम भी कर रहे हैं ना तो वहां भी उनको दबाया जाएगा, ऑफिस में, बाहर। ऐसे बच्चे बोल्ड नहीं होते, बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं, बहुत दबे दबे रहते हैं। ऐसे बच्चे बहुत जल्दी नशे के आदी हो जाते हैं, डिप्रेस्ड हो जाते हैं। ऐसे घरों के अंदर, क्योंकि कुल दोष है ना, तो पूरा कुल है, कुंबा पूरा का पूरा। ऐसे घरों के अंदर बहुत अर्ली एज पर मृत्युएं होती हैं और वो नॉर्मल मृत्युएं नहीं होती, या तो सुसाइड होता है या मर्डर होता है, अगर कुल दोष होगा तो। ऐसे पूरे कुल के अंदर आपको उस घर में एक व्यक्ति मानसिक रूप से कहीं ना कहीं दिक्कत में मिलेगा ही मिलेगा। ऐसे घरों के अंदर इंसान गलत चीजों से पैसा कमाने के लिए प्रेरित होता है। ऐसे घर के जो बच्चे होते हैं वो कभी भी अपने माँ-बाप की बताई बात को सही नहीं मानते, अपने माँ-बाप की सुनते ही नहीं हैं, अपने तरह से चलना चाहते हैं। ये सारे सिम्टम्स जो होते हैं ये कुल दोष के होते हैं। पितृदोष एक लिमिटेड सिम्टम्स में आ गया, लक्षण में आ गया। अब उसके बाद अगर ये लक्षण भी आपके बच्चे के अंदर है तो आप हंड्रेड परसेंट मान के चलिए कि वो pitra dosh अब आपका बनते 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 कुल दोष में आ चुका है।
तो यहाँ पे क्वेश्चन था, pitra dosh एक फैमिली में ही चल रहा है, मतलब पति पत्नी और बच्चे में,
एक एक दादा हैं, उनके आगे जितने भी बच्चे हैं, ठीक है, उन तक वो सर्कुलेट हो रहा है, मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पे जा रहा है, ठीक है, आपके फादर से आप पर, आपसे आपके बच्चे पे, ऐसे चलता जा, ये ट्रांसफर भी हो रहा है, लेकिन हर किसी को नहीं होता।
और ये ट्रांसफर भी हो रहा है।
pitra dosh हर किसी को नहीं होता। pitra dosh का एक बहुत अच्छा ये भी एक वो होता है कि pitra dosh जो होता है ना, pitra dosh एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पे जाता है। जैसे कि बहुत सारे घरों में हम देखते हैं आपके घर में एक बच्चे को भी pitra dosh है, दूसरे बच्चे को भी pitra dosh है, ये नहीं होगा कभी भी। एक घर में एक ही बच्चे को pitra dosh होगा, एक पिता के एक ही संतान को pitra dosh होगा। पिता को है तो बच्चों पर नहीं जाता।
अच्छा,
हाँ, अगर पिता को pitra dosh है तो बच्चों पे नहीं जाएगा, उनकी अगली जनरेशन को जाएगा। एक भाई को है तो जरूरी नहीं है दूसरे भाई को भी pitra dosh होगा। pitra dosh लड़कियों के ऊपर नहीं आता। अगर उनको अपने घर से pitra dosh मिल रहा है उन लड़कियों को, तो उनको वंश दोष मिलेगा, उनकी वंश वृद्धि नहीं होगी। ऐसी बच्चियां कंसीव बार बार करेंगी लेकिन अबॉर्शंस बहुत हो जाएंगे या संतान उत्पत्ति में दिक्कत आएगी। ये डोर है जो आपस में बंधी हुई है, लेकिन इसके अंदर भी बहुत सारी चीजें होती हैं जो क्लियर करनी पड़ती है कि ऐसा है या नहीं है। अब इसके बाद जब हम बात करते हैं तो इसमें सबसे प्रमुख जो चीज होती है वो होती है सूर्य। जिनको भी पितृ दोष होता है ऐसे जातकों को कभी भी नमक का सेवन ऊपर से नहीं करना चाहिए। मतलब सब्जी के अंदर आपको जितना नमक मिल गया आप वो खा लीजिए, लेकिन आप ऊपर से नमक डालकर कभी भी खाना नहीं खाएंगे। जिन्हें पितृदोष होता है उनके लिए सबसे बड़ी रेमेडी है ये। जिन्हें वंश दोष होता है ऐसे व्यक्तियों को कभी भी अपने हाथ से गुड़ दान नहीं करना है। वाइफ से करा दीजिए, बच्चों से करा दीजिए, किसी और से करा दीजिए, लेकिन आप गुड़ दान मत करिए। जिनके ऊपर भी कुल दोष होता है ऐसे लोगों को अपनी कुल देवी और कुल देवता का पूजन नियमित समय पर करते रहना चाहिए।
और जिनकी कुल देवी ना हो?
कुल देवी तो सबकी होती है, आपको पता नहीं है ऐसा बोल रहे हैं कि आपको मालूम नहीं है कि आपकी कुल देवी कौन है?
हाँ, हाँ, जैसे मुझे नहीं पता।
आपके मुंडन कहाँ होते हैं?
हाँ, खन्नाओ का मंदिर है।
वही आपकी कुल देवी है।
अच्छा, ओके।
जिसको भी ये मालूम नहीं होगा उसको ये तो पता होगा ना कि हमारा मुंडन कहाँ होता है। जहाँ मुंडन होता है वही आपकी कुल देवी है, क्योंकि ऐसे मांगलिक कार्य उसी जगह पर होते हैं, कुल देवी पे ही जाके। वैसे कुल देवी को जानने के लिए हरिद्वार में, बद्रीनाथ में बहुत सारे बैठे होते हैं पंडित, हाँ वो बताते हैं, उनके पास पूरा आपका ब्यौरा होता है।
रोहित।
फिर भी अगर आपको नहीं पता चलता कि आपकी कुलदेवी कौन है, आप जानते ही नहीं है, तो आप अपने मन से, अपनी आत्मा से देवी के किसी भी एक रूप को अपना आराध्य मान लीजिए। कुलदेवी नहीं बनेंगी वो आपकी, कुलदेवी अलग चीज होती है, आराध्य बनेंगी वो आपकी। आराध्य अलग होते हैं, कुल देवी देवता अलग होते हैं। आराध्य हम मन से चुन सकते हैं, आत्मा से चुन सकते हैं, अपनी पसंद से चुन सकते हैं। मेरे गोविंद मेरे आराध्य हैं, पर वो मेरे कुल देवता नहीं है। मेरे ठाकुर जी मेरे आराध्य हैं, मैं हमेशा कहती हूँ आराध्य है, क्योंकि उनको मैंने अपनी आत्मा से स्वीकार किया है, उनको मैंने अपने मन से, अपने दिल से, हर तरह से मैंने उनको अपना सर्वस्व माना है। लेकिन मेरे कुल के देवता तो कोई और है, मेरी पीढ़ियों से चले आ रहे तो कोई और है, मेरी कुल देवी तो कोई और है। अब आप ये भी बड़ी मजेदार चीज देखिए, आप कहेंगे कि देखिए क्या कॉम्बिनेशन है। अगर मैं अपना अपने परिवार का बताऊं आपको, हमारे परिवार के अंदर मैं ही एक ऐसी हूं जो ठाकुर जी को बहुत ज्यादा मानती हूँ, बाकी हमारे यहाँ पर सब अलग-अलग उस पे चलते हैं। जैसे मेरी मम्मी है वो भोलेनाथ को बहुत मानती हैं, जैसे मेरा भाई है वो माता रानी को बहुत मानता है। तो सबके अलग-अलग अपने आराध्य हैं, जिसने जैसे भी अपना रखे हैं। एक समय आया जब मुझे लगा कि मुझे जानना चाहिए कि भाई हमारे कुल देवता कौन है, कुल देवी कौन है, पता होना चाहिए, उनके नियमित भी हमको कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। वैसे तो शादी के बाद आपका सब कुछ बदल जाता है, आपके परिवार का ही आपको लगता है, पति के परिवार का, लेकिन फिर भी मैंने कहा दोनों तरफ का करेंगे ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने पता किया तो मुझे पता चला कि मेरी कुल देवी जो है वो योग माया है। और मेरे लिए वो दिन मतलब ऐसा था कि मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती।
मेरे को योग माया नहीं पता है।
योग माया वो है जिनका जन्म ठाकुर जी के साथ जन्माष्टमी पे हुआ था, जिन जिनको एक्सचेंज किया गया था ठाकुर जी से। और फिर जब वो कंस के हाथ में आई थी तो वो आसमान में उड़ गई थी और उन्होंने कहा कि मूर्ख मैं वो नहीं हूँ जिसे तू मारने आया, वो तो जन्म ले चुका और वो तो अब तेरा वध करके रहेगा। तो वो योग माया थी। और जो ठाकुर जी थे वो नंद बाबा के घर पहुंच गए और योग माया जो थी वो इधर आ गई थी, है ना, एक्सचेंज हुआ था ना। लेकिन दोनों का जन्म एक ही रात्रि में हुआ था, तो जन्माष्टमी दोनों की ही रात्रि है। लोग सिर्फ जन्माष्टमी पे श्री कृष्ण का पूजन करते हैं, जबकि उस दिन योग माया जी का भी पूजन किया जाता है, माँ योग माया का भी जाप किया जाता है, हवन किया जाता है। हमारे यहाँ जब जन्माष्टमी होती है तो हमारे यहाँ दिन के अंदर एक हवन होता है योग माया जी का विशेष रूप से। तो मुझे पता चला वो मेरी कुल देवी हैं। तो आप यकीन मानिए मेरी तो खुशी का ठिकाना नहीं था। मैंने कहा ये तो मतलब गजब हो गया मेरे साथ। फिर उसके बाद हम लोगों का निकाला गया कि भाई हमारे कुल देवता कौन है, तो हमें बहुत तो पुराना नहीं पता क्या था। हमारे बाबा जो थे वो एक भैरव बाबा को बहुत पूजा करते थे, तो हमारे लिए वही हमारे कुल देवता थे, क्योंकि बाबा ने हमेशा उन्हीं की पूजा करी है और वो हमेशा उन्हीं की साधना भी करते थे। तो उन भैरव बाबा का जब नाम निकाला गया तो आपको पता है उनका नाम क्या निकला? ब्रज के भैरव बाबा। तो मुझे समझ में आया कि मेरा कनेक्शन ठाकुर जी से इतना गहरा है, मतलब उन्होंने प्लान किया है मुझे कि तू इसी घर में जाएगी। ये आपका ना कहीं ना कहीं ऊपर से पहले से तय चीजें होती हैं। तो कुल देवी और कुल देवता जो है, या तो आप अपने बुजुर्गों से पूछ लीजिए या आप वहां पता कर लीजिए हरिद्वार या बद्रीनाथ जाके, और अगर नहीं होता है तो आप अपने आराध्य चुन लीजिए। और आराध्य एक देवी और एक देवता चुनेंगे आप। जो देवी आपकी आराध्य होंगी वही अब उसके बाद आप उन्हीं के नियमित करते चले जाएंगे, और जो देवता आपके आराध्य होंगे आप उन्हीं के नियमित करते चले जाएंगे। इसी तरीके से जब जब भी kundli के अंदर सूर्य आपको पीड़ा देने पर आते हैं तो वो सबसे पहले आपको पीड़ा देते हैं पिता, पिता के परिवार, पिता की प्रॉपर्टी, पैतृक संपत्ति, इन चीजों से आपको दिक्कतें आना चालू हो जाएगा। अगर सूर्य आपकी kundli में बली हैं, अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, पिता आपके साथ हैं चाहे नहीं है, लेकिन आपको पिता का सपोर्ट मिलता रहेगा।
और सूर्य स्ट्रॉन्ग की डेफिनेशन क्या है?
सूर्य स्ट्रॉन्ग की डेफिनेशन बहुत अलग अलग है। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, सूर्य अगर आपकी kundli में उच्च स्थान में बैठा है, फिर चाहे वो शनि की ही राशि में क्यों ना बैठा हो, वो आपको अच्छे ही फल देगा। सूर्य अगर आपकी kundli के अंदर लग्न में बैठा है, चाहे वो उसकी अपनी राशि नहीं है, फिर भी वो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा ही देगा। तो सूर्य अपने आप में बहुत, जिसे कहते हैं ना, आपको तेज देने वाले ग्रह हैं। चंद्रमा की सोलह कलाएं होती हैं, आपको पता है। इसी तरह सूर्य की बारह कलाएं होती हैं। सूर्य जब जब भी देखिए, सूर्य की आप थोड़ी सी चीजों को समझने की कोशिश करिए, सूर्य कैसे हैं, दुनिया इधर से उधर हो जाए, सूर्य अडामेंट है, सूर्य अपनी एक पर्टिकुलर समय को लेकर प्रतिबंध है, वो बहुत पंचुअल हैं, उनके नियम बहुत सख्त हैं, वो अपनी चीजों पर बिल्कुल खड़े हैं, वो हिलेंगे नहीं। तो सूर्य प्रधान जो व्यक्ति होगा वो बहुत कमिटेड होगा, वो अपनी बातों से कभी नहीं मुकरेगा, उसकी जबान की बहुत पावर होगी। कई लोगों को आप देखते हैं ना, वो जाकर कहीं भी बोल देते हैं, मैंने कह दिया ना, अब तुम इसे परेशान मत करना, नहीं नहीं आपने कह दिया फिर तो कोई बात ही नहीं है। तो इट मीन्स कि ऐसे व्यक्ति की वैल्यू बहुत होती है, सम्मान बहुत होता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन के अंदर उसे चाहे वो कोई बड़ी पोस्ट पे बैठे या ना बैठे, लोग फिर भी उसको बहुत आदरणीय मानते हैं। ऐसे लोगों की एडवाइस जो होती है वो दूसरों के बहुत काम आती है। अब इसी के विपरीत अगर सूर्य अच्छा नहीं है आपकी kundli में, नीच का बैठा है या अष्टम में जाके बैठ गया है, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि वही सूर्य आपके लिए विपरीत हो जाता है। अब आप क्या करेंगे, आप बिना मतलब, आपका कोई मतलब नहीं है, आप जानते भी नहीं है, आप पहचानते भी नहीं है। जैसे अभी आपको मैं एक चीज बताऊं, आजकल एक बहुत हिट केस चल रहा है मार्केट के अंदर। दो यूट्यूबर्स हैं, दोनों का अपना अपना एक द्वंद्व चल रहा है और दोनों के द्वंद्व के अंदर इतने न्यायाधीश बने बैठे हैं लोग,
हम्म, सही बात है,
इतने न्यायाधीश बने बैठे हैं कि आप उस पर कुछ नहीं कह सकते। और जबरदस्ती एक चंद्रवंशी हो गए, एक सूर्यवंशी हो गए, जबकि ना वो चंद्रवंशी होकर उनका कोई भला हो रहा है, ना सूर्यवंशी होकर उनका कहीं भला हो रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म,
सत्यता किसी को भी नहीं पता कि सत्य क्या है। एक ने कमेंट किया, उसने दूसरे ने, आपने ये चीज बहुत देखी होगी यूट्यूब पे, रील्स में, ऐसी ट्विटर पे आपने बहुत जगह ऐसी चीजें देखी होंगी। एक बंदा एक कमेंट करता है, भाई आपका क्या कहना है, दूसरे का ये कमेंट आता है, तीसरे का आता है। मतलब बेवजह आप अपनी ऊर्जा को ऐसी जगह खर्च कर रहे हो जहां से आपको कोई लाभ नहीं मिलना। वही समय, सूर्य समय का बहुत पाबंद है, दुनिया इधर से उधर हो जाए, उनका जो टाइम है वो उसी टाइम पर उगेंगे और जो टाइम है उसी टाइम पर वो ढलेंगे। उन्हें कोई मतलब नहीं है इस बात से कि भाई बरसात हो रही है, कि आज फोक ज्यादा हो रही है, कि क्या हो रहा है। नहीं नहीं नहीं, उनका टाइम है, वो अपने टाइम पे गए और अपने टाइम पर आए। उन्हें दुनिया की कोई ताकत नहीं हिला सकती। इतना डिटर्मिनेशन है उनके अंदर। लोग क्या कर रहे हैं, अपनी बेवजह ऊर्जा लगा रहे हैं बिना मतलब। आप उस चीज को एक लाइक या डिसलाइक या आप उस चीज को अवॉइड करके भी, इग्नोर करके भी आप आगे बढ़ सकते हो। आप लेकिन आप रुक रहे हो, आप वहां पर आकर मस्ती कर रहे हो, आप वहां पर आकर अपनी चीजों को बढ़ा रहे हो। किसी ने दो बात लिखी, आपने चार लिखी, उसने चार लिखी, आपने आठ लिखी, ये क्या करा आपने? आपने अपने अच्छे खासे सूर्य को खराब कर लिया। और सूर्य केवल आपको प्रभावित नहीं करेगा, यहाँ पर वो आपकी आंखों को भी प्रभावित कर रहा है, क्योंकि आप अपने नेत्रों से देख रहे हैं और सूर्य का सूर्य का आपकी आईसाइट के ऊपर बहुत प्रभाव पड़ता है।
अगर आपके पहले से लेकर चौथे खाने तक सूर्य बैठे हैं तो आपको 40 साल के बाद ही चश्मा लगेगा। अगर आपके चौथे से लेकर सातवें घर तक सूर्य बैठे हैं तो आपको 30 के बाद ही चश्मा लगेगा। अगर आपकी kundli के अंदर सातवें घर से लेकर नवें घर तक अगर आपकी kundli में सूर्य विराजमान है तो ये आपको अर्ली एज पर यानी कि 20 साल के बाद चश्मा लगवा देते हैं। और अगर आपके ग्यारहवें और बारहवें घर के अंदर सूर्य बैठ गए तो ये हर हालत में आपको सूर्य चश्मा लगवा देंगे बहुत अर्ली एज पे। और अगर इसमें कॉम्बिनेशन और आपके सूर्य kundli के अंदर बन गए या सूर्य लग्न के अंदर आपके बन गए कॉम्बिनेशन तो तो ये आपको बचपन में ही मोटा मोटा चश्मा लगवा देंगे। आपने देखा ना कई बच्चों को बहुत जबरदस्त लग जाता है, तो आपने अपने नेत्र खराब करे इन चीजों को देख के, आपने अपना सूर्य खराब करा। बेवजह की चीजों को देख रहे हैं जहां ज्ञान नहीं है, आप ऐसी चीजों को बिना मतलब देख रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं उस चीज को, सूर्य खराब कर रहे हैं आप अपना। राहु के कंट्रोल में आ रहे हैं पूरी तरीके से और आपका सूर्य खराब हो रहा है। अब उस सूर्य का इफेक्ट आपकी आंखों पे आएगा, आपके पिता पर आएगा, और आप विश्वास नहीं करेंगे मेरे पास एक नहीं कम से कम दसियों ऐसे केसेस हैं जहां पर इस चीज का इफेक्ट पिता की आमदनी पर भी आता है। पिता की आमदनी यकायक, अब यंगस्टर्स हैं, बच्चे हैं, अभी तो कुछ कर नहीं रहे, स्कूल में जा रहे हैं, कॉलेज में जा रहे हैं, बिना मतलब दिन रात लगे हुए हैं चैटिंग पे, चैटिंग कर रहे हैं, किसी की भी बुराई चल रही है ग्रुप के अंदर, बढ़िया आराम से कमेंट्स चल रहे हैं, हाँ यार वो ऐसा या, या। इधर पता चल रहा है कि पिता की एकदम से चीजें डाउन हो रही हैं, ये क्या हो रहा है, आजकल दुकान पे ग्राहक नहीं है, यार मैं इतना काम कर रहा हूँ पैसा बच ही नहीं रहा। रीजन, बेटे की kundli का सूर्य कहीं ना कहीं इफेक्ट कर रहा है पिता के घर को, उनकी आमदनी को। कॉम्बिनेशंस है, बहुत डिटेल्ड कॉम्बिनेशंस है, पर करता तो है। अब आपने तो अपनी kundli किसी को दिखाई नहीं, क्योंकि आपके लिए तो सारे एस्ट्रोलॉजर्स बेकार है। आपने तो मान लिया सूर्य प्रधान आदमी यही मानता है सब बेकार है, हमने तो मान लिया। जिसका सूर्य अच्छा होगा ना वो बहुत विश्वास करेगा इन चीजों पर, इन चीजों के महत्व को समझेगा। लेकिन जिसका सूर्य खराब होगा वो यही कहेगा फालतू की बातें, यूं कुछ भी बोलने चले आते हैं, अंधविश्वास फैलाते हैं, ऐसी बातें बोलेगा। इस आपको तो नहीं पता आपका सूर्य यहाँ पे बैठ के क्या कर रहा है, आपको तो जो इफेक्ट दे रहा है सो दे रहा है, आप तो ये वाणी जो निकाल रहे हो वो निकाल रहे हो, आपके साथ साथ आपके पिता को भी हार्म हो रहा है। आपने अक्सर सुना होगा स्कूल में भी, घरों में भी, आपने अपने बड़े बुजुर्गों से सुना होगा, हम किसी के लिए कोई चीज बुरी बोलते हैं तो बड़े बुजुर्ग कैसे टोक देते हैं ना, बेटा किसी को बुरा मत बोलो। कितने सारी चीजें बनी है, बुरा जो देखन मैं गया, बुरा ना मिलिया कोई, ये सारी चीजें जो है ना ये क्यों बोली जाती हैं या क्यों कही जाती है कि किसी को बुरा मत बोलो। अच्छा कोई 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 कर रहा है करने दो। आपने अक्सर देखा होगा दादी, नानी, मम्मी, मौसी, जो बड़ी बड़ी जो लेडीज होती है, घर की समझदार जो लेडीज होती हैं, वो क्या कहती है, अगर हम किसी की पंचायत, तुम्हें क्या पढ़ा है, तुम अपना पढ़ो ना बैठ के, तुम क्यों पंचायत कर रहे हो, तुम क्यों अपनी एनर्जी खराब कर रहे हो, तुम अपना काम देखो, भाड़ में जाने दो, जिसको जो करना है करने दो। ये कह के बच्चे को डांट के बैठा देती है, बच्चे हो बच्चे बने रहो, बड़े मत बनो। इसका क्या रीजन है? इसका रीजन यही है, उन चीजों का कहीं ना कहीं इफेक्ट आप पर आता है, एनर्जी ट्रांसफर होती है।
मतलब लॉजिकली अगर मैं अपनी एनर्जी को वेस्ट कर रहा हूँ किसी भी गलत चीज़ के अंदर तो मेरी एनर्जी कम हो रही है, दिस मीन्स मेरा सूर्य वीक हो रहा
एनर्जी तो है सूर्य। आपको एनर्जी मिल कहाँ से रही है? आपको एनर्जी प्राप्त कहाँ से हो रही है? सूर्य अगर नहीं होगे, अंधेरा रहे, रात रहे, तो क्या आपको मिल जाएगी बिजली? Energy means what?
है।
Light means.
सूर्य।
और आप ये देखिए, हम उन्हीं सूर्य को कितना बुरा भला कह देते हैं। भरी गर्मियों में हम ये कह देते हैं जल गए बुरी तरीके से, इतनी गर्मी है, ये सूर्य तप रहे हैं बुरी तरीके से, कहते हैं ना, हम उन्हीं को बुरा कह देते हैं सूर्य देव को, ठीक है, जबकि साक्षात देव हैं वो हमारे। हम उन्हीं को जब बुरा कहते हैं, आप ये देखिए, आप ये सोचिए, उसके बावजूद भी उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। एक, दो, पाँच, दस, जिसको जो कहना है कहो, मैं तो अपने टाइम पर आऊंगा, मुझे मेरी लाइट से जिसका फायदा हो रहा है मैं उसको दूंगा, मेरी ऊर्जाएं जिन चीजों को बना रही हैं मैं उनको बनाऊंगा, तुम जो कहना है कहते रहो, मेरे कान बंद हैं। ये है सूर्य, बुरा सुनते नहीं है, उनको मतलब ही नहीं है, उनको अपने कर्म से मतलब है। तो जिसके कहने का मतलब ये है, जिसकी kundli के अंदर सूर्य बहुत अच्छे होंगे या अच्छे बनाने होंगे, आपको अपना डिस्ट्रैक्शन खत्म करना पड़ेगा, आपको अपना फोकस करना पड़ेगा, सूर्य ऑटोमेटिकली आपकी kundli में अच्छे जिस जगह बैठे हैं, अगर वो गलत भी जगह बैठे हैं तो आप अपने आचरण को सही कर लीजिए, सूर्य अपने आप ठीक है। आप बेवजह की चीजों में भाग ही मत लीजिए, आप किसी के पटे में पैर ही मत लगाइए, आप दो जनों के झगड़ों में बीच में जाइए ही मत कि मैं बड़ी बुआ बन के जाऊंगा, मैं सुलझाऊंगा भाई इनका झगड़ा, क्योंकि इनका झगड़ा हो गया, मैं ही हूँ, बस मैं ही सब कुछ करूंगा। क्यों? आप आराम से बैठ जाइए ना। आपको जब बुलाया जाए न्यायाधीश बना के तब जाइए, आप अपनी एनर्जी पहले ही क्यों खराब करने चले जा रहे हैं? जो लोग कमिटेड नहीं होते, आज इससे वादा किया, हाँ हाँ भाई आज तेरा काम पक्का, कल इससे वादा कर दिया, हाँ भाई आज तेरा काम पक्का, और किसी का भी काम पक्का नहीं।
गद्दार लोग।
एग्जैक्टली। ऐसे लोगों का सूर्य चाहे कितनी भी अच्छी पोजीशन पे क्यों ना बैठा हो, वो अपने कर्मों से उसे खराब कर लेते हैं। ग्रहों का क्या है, ग्रह और कर्म एक दूसरे के साथ साथ चलते हैं। आप जैसे कर्म करेंगे आपको ग्रह वैसा फल देंगे। बुरे से बुरे ग्रह को भी आप अपने कर्मों से, अपने दान से, अपने पुण्य से, अपनी चीजों से सही कर सकते हैं। जिसकी kundli के अंदर सूर्य अच्छी पोजीशन पे बैठा है, ऐसे इंसान को कभी मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को हमेशा अपने बड़े बुजुर्गों का सम्मान करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को हमेशा किसी बड़े उम्र के व्यक्ति से एडवाइस लेकर ही कार्य करना चाहिए।
अगर अच्छा है तो।
अच्छा है तो भी, नहीं है तो उसको अच्छा बनाइए। ग्रहों ने कसम तो नहीं खा रखी कि वो बुरे ही रहेंगे, वो तो फ्लेक्सिबल होकर आते हैं आपकी kundli में। एक तो बन के चला आया kundli के अंदर, जो बैठ गया वहां आके उसको तो कोई भी नहीं मिटा सकता, ब्रह्मा भी नहीं मिटा सकते। एक ग्रह वो है जो गोचर में गोचर कर रहा है, घूम रहा है। एक ग्रह वो है जो दशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा, सूक्ष्म प्रत्यंतर दशा सब में चल रहा है आपके साथ। उनको आप अपने कर्मों से बदलिए ना, उनके साथ आप वैसा इफेक्ट दिखाइए तो सही, तो चेंजेस आएंगे।
तो मेरे को जो समझ में आया, अगर हम सूर्य की बात करके चले, सूर्य is punctual, Surya is energy. अगर हमको सूर्य को स्ट्रॉन्ग करना है तो हमको यही प्रॉपर्टीज दिखानी है, पंचुअल रहना है, कमिटेड रहना है, नेगेटिव चीज, हाँ क्लियर।
कमिटेड रहना है, स्पष्ट रहना है। किसी के लिए आपको कभी भी कुछ भी गलत अपने मन वचन कर्म से नहीं करना। एक चीज और आपको बताती हूँ, बहुत अच्छी बात, ठीक। बच्चे, जो बच्चे होते हैं ना, उनकी kundli के अंदर सूर्य को हम बहुत बली बना सकते हैं। तो छोटे बच्चों को हम अक्सर एडवाइस करते हैं, बेटा सुबह उठ के सूर्य को नमस्कार करिए। योगा के अंदर सूर्य नमस्कार मुद्रा होती है, आपको पता हो। और हम कहते हैं कि सूर्य को जल चढ़ाइए, इससे आपका सूर्य बहुत अच्छा होता है। क्योंकि बच्चे जितनी छोटी उम्र में आप बच्चों को ये काम कराना स्टार्ट कर देते हैं, उनकी kundli में चाहे कहीं भी बैठा हो सूर्य, कितना भी नेगेटिव क्यों ना हो, वो उनको पॉजिटिव रिजल्ट्स देगा ही देगा, अगर वो बचपन से ये कार्य, क्योंकि कर्म आपने स्ट्रॉन्ग कर लिया ना आपकी kundli के अंदर, ठीक। और 22 वर्ष की आयु तक अगर वो बच्चे ये काम कर लेते हैं तो सूर्य उनको बहुत अच्छा इफेक्ट देते हैं, पूरी जिंदगी अच्छा इफेक्ट देते हैं, एक बुजुर्ग की तरह हमेशा उनके साथ चलते हैं। इसी तरह अगर आप छोटे बच्चे से, लगभग 5-7 साल के बच्चे से, उसको आप ये शिक्षा दे दे कि बेटा जीवन में कोई भी काम, पिता, पिता तुल्य, पिता के पिता, पिता के भाई, पिता के पिता के पिता अगर आपके हैं तो उनके चरण स्पर्श करके आप चालू करोगे। अब चरण स्पर्श ये नहीं होता पैरे पौना, नहीं, अच्छे से आप बैठेंगे अपने दोनों पैरों पे, दोनों हाथों से अच्छे से चरण स्पर्श करेंगे, ठीक, और आशीर्वाद अपने सिर पे लेंगे। ये होता है चरण स्पर्श। ये अगर आप बच्चों को बचपन से सिखा देंगे, आप विश्वास मान के चलिए वो बच्चा अपनी लाइफ में कभी भी अनसक्सेसफुल होगा ही नहीं, उसको सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी, चाहे कितनी भी डिफिकल्टीज हो। बाकी के अगर उसकी kundli में बैठे हुए 8 ग्रह उसको सपोर्ट ही ना करें तब भी।
अभी यहाँ पे मेरे दो क्वेश्चन निकल के आए। एक, जैसे मेरी बेटी है तो हमारे परिवार में कहते हैं कि लड़कियां पैर नहीं छूती है, तो ये सिर्फ लड़कों के लड़कियों की बात हो रही है।
तो लड़कियों को नहीं छूना है, मैं लड़कों की बात कर रही हूँ जी।
और दूसरी चीज़, अगर आ, मेरा जो सूर्य है वो गलत जगह पे बैठा है, तो अगर मैं मैंने कहीं पे रील में देखा था कि अगर मैं सूर्य को जल चढ़ाता हूँ तो मेरे लिए वो नेगेटिव है,
नहीं, क्यों नेगेटिव है?
ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है।
सूर्य को जल चढ़ाना कोई नेगेटिव नहीं है, वो आपके साक्षात देव हैं। तरीका चेंज हो जाता है। जैसे कि अगर आपकी kundli के अंदर दूसरे, चौथे, छठे, आठवें या बारहवें भाव में सूर्य बैठे हैं तो आपको कुछ मीठा मिलाकर ही सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। जैसे कि शहद हो गया, चीनी के 2 दाने हो गए, थोड़ा सा गुड़ का पानी कर लिया आपने वो करके, ठीक है। अगर आपकी kundli के अंदर आपके लग्न में, आपके तीसरे भाव में, पंचम भाव में, सप्तम भाव में, नवम भाव में, ग्यारहवें भाव में अगर आपके सूर्य बैठे हैं तो आपको सूर्य को जल चढ़ाते वक्त किसी ना किसी मंत्र का उच्चारण जरूर करना चाहिए, या फिर आपको उससे पहले कोई भी एक मंत्र का जाप कर लेना चाहिए। चाहे आप माँ गायत्री के मंत्र का जाप कर लीजिए, लेकिन उसके बहुत नियम कायदे होते हैं, उस पर भी हम कभी आपको पूरी चीज़ें बताएंगे। माँ गायत्री का मंत्र ऐसे ही यूं ही नहीं किया जाता, उसके बहुत नियम कायदे हैं करने के। तो वो तो मैं नहीं आपको कहूँगी, क्योंकि आपके घर में अगर नॉन वेज बन रहा है, आप आपने जनेऊ नहीं पहन रखा और आप ये काम करने जा रहे हैं, तो मैं आपको एडवाइस नहीं करूँगी, ठीक है। तो आप कोई भी और मंत्र कर सकते हो, ओम नमः शिवाय कर लिया आपने, या आपने हनुमान जी का कोई मंत्र जाप कर लिया, पर करना आपको कोई भी पुरुष देव का है, स्त्री का नहीं करेंगे आप। किसी भी पुरुष देव का आप मंत्र जाप कर लीजिए, कुछ नहीं है तो आप श्री हरि का कर लीजिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। आप कोई भी मंत्र आपने जाप करा और उसके बाद आपने उसके अंदर जो जल है उसके अंदर आपने थोड़ा सा कुमकुम या आपने चंदन डाल दिया और फिर आपने जाके जल अर्पित कर दिया। तो ये भी एक तरीका है। तो ऐसा तो नहीं है कि आप नहीं कर सकते हो। सूर्य नीच का है, जो, जो चीज खराब है उसी को तो ठीक करना है। उच्च का सूर्य है तो कोई एक बारी को बोले तुम जल मत चढ़ाओ तो बात समझ में आती है, लेकिन जिसका ऑलरेडी सूर्य खराब है उस बच्चे को तो जरूर करना है, क्योंकि उसको तो उसको ताकत देनी है। कमजोर है ना कोई चीज आपकी बॉडी में, अगर आपका हाथ कमजोर है तो मैं उस हाथ पे काम ज्यादा करूंगी, या आपके पैर स्ट्रांग है मैं उस पर काम ज्यादा करूंगी। कभी जिम गए हैं आप तो उसमें नहीं वो लोग कहते कि नहीं यार आपका तो, आपको तो जो है ये शोल्डर को काम करने की जरूरत है, या आपकी लेग्स कमजोर है आपको इस, मैंने तो सुना है भाई, मैं तो कभी गई नहीं ना मेरे को जाना, तो आ, ऐसा बोलते हैं शायद वहां पे, ठीक।
बिल्कुल
तो यही हमारे ग्रहों के साथ है, कमजोर चीज को तो बल दिया जाएगा ना बेटा, उसी का दान किया जाएगा, उसी की प्रार्थना की जाएगी, उसी को और अच्छा बनाया जाएगा। मजबूत चीज को कौन मजबूत बनाने की बात करता है?
तो आपने बताया सूर्य वीक ना हो उसके लिए हमको एक तो स्पेसिफिक आपने दान के बारे में बताया, आपने कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस के बारे में बताया, आपने इसमें नॉनवेज की भी बात करी कि अब नॉनवेज ना खाए तो उससे हमारा सूर्य वीक होता है। और क्या क्या चीज़ें सूर्य वीक करती है?
जिन लोगों को बहुत झाग आते हैं मुंह में या बहुत थूक बनती है, जिन लोगों को जगह जगह थूकने की आदत होती है, कहीं भी थूक दिया।
थूक बनती है,
कुछ लोग होते हैं जो तंबाकू वगैरह च्युइंग करते हैं, उनकी आदत होती है वो कहीं भी एक पर्टिकुलर वॉश बेसिन में नहीं कर रहे हैं, कहीं भी कर रहे हैं जाके, इससे भी सूर्य खराब होते हैं। ये होता ही उन लोगों को है, लार सबसे ज्यादा बनती ही उनकी है। बच्चों की बात छोड़ दीजिएगा, नो नो नेगेटिव कमेंट, सूर्य खराब मत करिएगा। बच्चों की बात छोड़ दीजिए, बच्चों को लार बनती ही है, वो उनका अपना एक डेवलपमेंट का तरीका है। एक सर्टन एज के बाद बता रही हूँ मैं, आप 22 साल के बाद, एक सर्टन एज मतलब 22 साल, 22 साल के बाद अगर आप ये सारे कार्य करते हैं तो आपका सूर्य खराब होता नहीं होगा।
अगर सूर्य खराब होता है क्या हमारी बॉडी के ऊपर भी कुछ चीज़ें दिखाई देती है?
मैंने आपको जैसे बताया, आंखें, स्किन,
हाँ, स्किन पे दाने,
स्किन पे बहुत तरह की अलग अलग चीजें आ जाएंगी, झाइयां आ जाती हैं, लोग इसको गुरु से जोड़ते हैं, नहीं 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 नहीं, केवल गुरु झाइयाँ नहीं देते, झाइयों में कहीं ना कहीं सूर्य का भी हाथ होता है। बाल, जिनके दो मुंहे बाल हो जाते हैं, जिनके बाल नीचे से बहुत ज़्यादा रफ होते हैं, जिनके बाल झड़ते बहुत ज़्यादा है, उसमें भी कहीं ना कहीं सूर्य का कॉम्बिनेशन होता
और कुछ ऑर्गन में अगर जैसे आंखों की बात करें
है। ऑर्गन में अगर हम बात करें तो हमारी रीढ़ की हड्डी, इसमें भी सूर्य है,
तो ये जैसे आपने आँख का बताया था कि इस इस हाउस के अंदर अगर बैठा है तो उसको आँख की प्रॉब्लम आएगी, ऐसी कमर की प्रॉब्लम का भी कोई पैटर्न है?
पर उसमें बहुत लंबे चौड़े पैटर्न्स हैं। फिर उसके साथ फिर कॉम्बिनेशंस आएंगे शनि के, फिर उसमें कॉम्बिनेशंस कहीं ना कहीं राहु के भी आएंगे, फिर उसको हमको ना सूर्य लग्न के साथ भी कंबाइन करना पड़ेगा, तब जाकर निकल कर आता है।
ठीक है, तो मतलब मेजरली देखा,
दशा महादशा आपकी वैसी होनी चाहिए। astrology एक्चुअली बहुत छोटा नहीं है ना कि मैं आपको दो या चार लाइन में सिखा दूं। मैं अगर आपको सूर्य सूर्य ही पढ़ाने चलूँ ना अगर, तो मुझे एक महीना चाहिए। अगर मैं आपको केवल सूर्य सूर्य ही पढ़ाने चलूँ। अब सूर्य का संबंध आपके घर के Vastu से भी है, आपके घर के ईस्ट से भी है, इस साइड से। सूर्य का संबंध आपकी रसोई से भी है।
एक्सप्लेन करो थोड़ा सा ये दोनों बातें।
<laughs> अगर आपकी kundli में सूर्य अच्छे नहीं हैं तो आपको अपनी ईस्ट वॉल के ऊपर सूर्य देव का चित्र जरूर लगा के रखना चाहिए।
<laughs>
जो लोग चाहते हैं कि उनको कहीं ना कहीं सरकारी नौकरी मिल जाए, बहुत सालों से प्रयास कर रहे हैं पर उनको सरकारी नौकरी नहीं मिल पा रही, ऐसे लोगों को हमेशा अपनी ईस्ट वॉल पर एक पीतल से बने हुए सूर्य का मुख जरूर लगाना चाहिए।
और ये हम कहाँ पे बात कर रहे हैं, बेडरूम के अंदर, पूरे घर का जो ईस्टर्न कोना है।
नहीं नहीं, पूरे घर के अंदर, आपके घर का जो ईस्ट है, हाँ, पर्टिकुलर एक कमरे का नहीं, हर कमरे का भी होता है, लेकिन हम पूरे घर की बात कर रहे हैं क्योंकि सूर्य तो आपके घर का पूरे का वो देख रहा है ना, तो वहां पर आपको जरूर लगाना चाहिए। अगर मैं रसोई की बात करूं, अब देखिए कितनी अजीब सी बात है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। कई बच्चियां ऐसी होती हैं जिनकी शादी हो जाती है, विवाह हो जाते हैं, और विवाह के बाद उनको तकलीफ कहाँ से आती है? अपने हस्बैंड के भाई या बहन से। आपने अक्सर देखा होगा हस्बैंड वाइफ के बीच में सब कुछ बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ननद आती है झगड़ा लगा जाती है, देवर आता है या जेठ आता है झगड़ा लगा जाता है। कारण कोई भी बनता है, कुछ भी होता है। मैं बात लेकिन सिर्फ यहाँ पे भाई बहनों की कर रही हूँ। भाई बहन आपके चचेरे ममेरे भी हो सकते हैं, सिर्फ भाई बहन की बात हो रही है यहाँ पे, ना पिता की बात हो रही है, ना सास की हो रही है, ना किसी और की हो रही है, ठीक है। हस्बैंड वाइफ के बीच में सब कुछ ठीक है, लेकिन किसी इन इन व्यक्तियों की वजह से आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है। आपको अपनी किचन के ईस्ट साइड में, पर्टिकुलरली किचन के ईस्ट साइड में आपको हमेशा लाल कपड़े के ऊपर दो इलायचियां रख देनी चाहिए।
छोटा भी कपड़ा चलेगा ना?
बिल्कुल जरा सा भी चलेगा, आप बांध के भी रख देंगे या टांग भी देंगे तो भी चलेगा। अब इलायची क्या काम करेगी यहाँ पे? बुद्धि सही करेगी। और लाल कपड़ा क्या करेगा? वो एनर्जी जनरेट करेगा कि आपका और आपके हस्बैंड का रिलेशनशिप बहुत स्ट्रांग हो जाए। अब यही एक और कॉम्बिनेशन बताती हूँ, सूर्य मंगल का कॉम्बिनेशन। जिसकी भी kundli में ये दोनों कॉम्बिनेशन बने होते हैं, ऐसा व्यक्ति जो होता है इसकी मैरिज लाइफ में अजीब से तरह की दिक्कतें आती हैं। एक पर्टिकुलर टाइम तक ना सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा होता है, सब कुछ एकदम स्टेबल होता है। एक समय के बाद में अचानक से किसी ने कुछ नहीं कहा, किसी की कोई बात नहीं हुई, कोई लड़ाई नहीं हुआ, कोई झगड़ा नहीं हुआ, और दोनों के बीच में डिस्ट्रैक्शंस चालू हो जाते हैं। हस्बैंड वाइफ की नहीं सुन रही, वाइफ हस्बैंड की नहीं सुन रहा, बातें क्या जिनका कोई सिर पैर नहीं है। हस्बैंड बेवजह इधर उधर भटक रहा है, इधर उधर मन लगा रहा है। ऐसी कंडीशन में अपने बेड के नीचे लाल रंग के कपड़े में हरी सौंफ बांध कर रख दीजिए मंगलवार के दिन। हस्बैंड कमिटेड हो जाएगा, आपकी सुनने लगेगा, वापस से आपके साथ हो जाएगा। कमिटमेंट चाहिए। अब यहाँ पे मेरी वो प्यारी बच्चियां बोलने वाली है, बॉयफ्रेंड ना दे तो, बॉयफ्रेंड कमिटेड ना हो तो, वो कमिटमेंट ना दे तब क्या करना चाहिए? लाल कपड़े के अंदर आपको गेहूं रखकर मंगलवार के दिन उसे बांधकर किसी पीपल के पेड़ के पास रखाना चाहिए।
अब मैं उल्टा बोलता हूँ, लड़के बोल रहे गर्लफ्रेंड नहीं मिल रही,
ओहा, लड़के बोल रहे गर्लफ्रेंड नहीं मिल रही, हाँ नहीं मान रही का बात समझ में आती है, नहीं मिल रही मत बोलिए।
नहीं मान रही। हाँ। <laughs>
अगर लड़कियां कमिटेड नहीं है तो फिर आपको शुक्रवार के दिन देवी माँ के मंदिर में जाकर लाल रंग की चुन्नी, उसके अंदर नौ चूड़ियां डालकर, चुन्नी के अंदर ही नौ लाल चूड़ियां डालकर उसकी गांठ लगाकर मंदिर में चढ़ा कर आना चाहिए, देवी माँ के मंदिर में, दुर्गा माँ के मंदिर।
पति को भी ऐसे ही करना चाहिए, बीवी कमिटेड नहीं है तो।
नहीं नहीं, देखिए रिलेशनशिप बदल रहे हैं, वहां पर ऑलरेडी कमिटमेंट एक हो चुकी, सात फेरे हो चुके, एक लीगल ठप्पा लग चुका।
हाँ।
देखिए आपको मैं एक चीज बताती हूँ, मुझसे अभी किसी ने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा, मुझे बड़ा मजा आता है जब कोई मुझसे ऐसे अच्छे सवाल पूछता है। उन्होंने मुझसे ये पूछा कि लीगल मैरिज जो मैरिज होती है वो और लिव इन रिलेशनशिप, क्या दोनों एक हैं? भाई मानी तो वो भी शादी जाएगी, शादी के बहुत सारे प्रकार है, वो भी शादी मानी जाएगी, बस ये है कि उसमें लीगल ठप्पा नहीं लगा। लीगल ठप्पा क्यों नहीं लगा? क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी kundli के अंदर मिलन बाधा दोष है। आप मिलकर भी एक दूसरे से पूर्ण तरह एक दूसरे के नहीं है। आपके रिलेशनशिप को एक लीगल, जिसे कहते हैं ना समाज की स्वीकृति, वो नहीं मिल रही। कहीं ना कहीं आप बिना स्वीकृति के रह रहे हो अपनी मर्जी से। तो दोनों चीजों में अंतर है, प्लैनेट्स थोड़े से तो चेंज होंगे, हाँ लगभग काम वैसे ही करेंगे, लेकिन थोड़े से तो बदलेंगे, हल्का सा तो बदलाव आएगा दोनों चीजों में। तो सेम यहीं पर है। आप मुझसे ये कह रहे हैं कि हस्बैंड, हस्बैंड वो है जिन्होंने एक बंधन को बांध लिया, अग्नि के साथ फेरे ले लिए, ईश्वर के सामने, समाज के सामने उस रिश्ते को अपना लिया, स्वीकृति दे दी उस रिश्ते को कि आज से तुम मेरा नाम हो लोगी और मेरा तुम्हारा नाम मेरे नाम के साथ जोड़ा जाएगा, आज से मेरी हर चीज आपकी हो गई, आपने ये सारे समाज के सामने स्वीकार कर लिया। बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड जो होते हैं वो लीगली किसी के सामने नहीं होते। कितने लोगों को पता है आपके रिलेशनशिप के बारे में? दस, पंद्रह, बीस, पचास, बस। आप अपने नाम के आगे उस समय तक भी फादर का ही सरनेम लगा रहे हो। तो दोनों की Remedies बिल्कुल अलग अलग होंगी। वहां फिफ्थ हाउस काम कर रहा है, यहाँ सेवेंथ हाउस काम कर रहा है, घर ही बदल गए। और काल पुरुष की kundli के अंदर फिफ्थ हाउस जो है वो स्वयं सूर्य का है, तो वहां Remedies बिल्कुल अलग काम करेगी, यहाँ Remedies बिल्कुल अलग काम करेंगी। तो अगर पति को कमिटमेंट नहीं मिल रहा है वाइफ से, या उसको ऐसा लग रहा है कि मेरी वाइफ मेरे साथ नहीं ठीक है, या हम दोनों का रिलेशन, हमारी बॉन्डिंग अच्छी नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में रविवार के दिन आपको गरीबों को मीठा जरूर खिलाना चाहिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरी वाइफ से मुझे दिक्कत आ रही है या हमारे रिलेशनशिप में कहीं म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग या किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम्स है तो।
तो एक क्वेश्चन जो मेरे पास बहुत टाइम से घूम रहा था, मैंने कहा मैं ऑफ टॉपिक नहीं लेके जाता, बाद में पूछूंगा। आपने बोला गुण के बारे में कि सूर्य के पास बारह गुण है।
नहीं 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 नहीं, बारह गुण नहीं बोला मैंने, मैंने बोला बारह कलाएं।
हाँ हाँ, कलाएं। हम्म,
ठीक है, जैसे कि चंद्रमा के सोलह कलाएं हैं। चंद्रमा कलाएं उनके अपने एक तरीके से आप कह लीजिए उनके अपने गुण हैं।
ये कलाएं क्या हैं?
हाँ, आप उनको गुण कह लीजिए, ठीक है, उनके अपने अलग अलग गुण हैं। जैसे कि ठाकुर जी के पास सोलह कलाएं हैं, सोलह कलाएं संपन्न है। It means आपके पास उतनी तरह की चीजों से आप युक्त हैं, आपको उतनी तरह की चीजें करनी आती हैं, आप हर चीज को कर सकते हो, नृत्य भी कर सकते हो, गायन भी गा सकते हो, कहते हैं ना।
अच्छा ऐसे।
तो आपके पास सोलह तरह की कलाएं हैं जो आप कर सकते हो। इसी तरह सूर्य के पास बारह तरह की कलाएं हैं जो वो कर सकते हैं। सूर्य के पुत्र थे, आपको पता है कर्ण, सबसे बड़े दानी वही कहलाए, कर्ण सूर्यपुत्र, है ना। ऐसा कहा जाता है इतिहास के अंदर और महाभारत के अंदर कि उन जैसा कोई योद्धा नहीं था। अर्जुन के बाद अगर किसी को सबसे अच्छा योद्धा गिना जाता था तो वो कर्ण ही थे। तो आप सोचिए वो तो उनके पुत्र थे। सूर्यदेव खुद कितने तेजस्वी हैं, उनके अंदर कितना प्रताप है, उनकी कितनी ऊर्जा है। जितने भी आला अधिकारी हैं, जितने भी उच्च लेवल के अधिकारी बैठे हैं, जिनके अंदर उस सीट को संभालने की कलाएं हैं, है ना। आप, आप एक चीज समझिए, कोई आईपीएस ऑफिसर है, कोई आईएएस ऑफिसर है, ठीक है, इस लेवल पे अगर कोई व्यक्ति बैठा है तो उसमें कोई तो बात होगी।
तभी वो वहां बैठा है, उस पोस्ट को संभाल रहा है। तो वो जो उनके अंदर एक तरीके से गुण है या उन चीजों को मैनेज करने की जो उनके अंदर कैपेबिलिटी है, वो कौन देता है? तेज। स्किन पे तेज किससे आता है? सूर्य। आपकी एक तो होती है, एक तो आपने हमारी नेचुरल स्किन है और उसमें हम नॉर्मली कुछ भी कर रहे हैं, वो तो चंद्रमा हो गया कि भाई आपके भाव दिख रहे हैं, उसके हिसाब से आपका चेहरा मासूम है, आपका चेहरा तेज दिखाई देता है। फेस रीडिंग करते हैं ना तो हम बोलते हैं ना ये बहुत चंट चेहरा है, ये बहुत डिप्लोमेटिक है, ये बहुत होशियार है, ये बहुत मासूम है, ये बहुत इनोसेंट है, ये बहुत सात्विक है, ये बहुत धार्मिक है। अलग अलग चेहरे होते हैं ना, चेहरों के कितने सारे रूप रंग होते हैं। फेस रीडिंग में बहुत सारी चीजें आती है, कभी इस पे भी एपिसोड बनाएंगे अपन। तो इसी तरीके से ये तो हो गया आपका नेचुरल, जो आपको बाय बर्थ आपके चंद्रमा से आपको प्राप्त हुआ, मन के भावों से जो बदलता रहता है, आपके मन के भाव जैसे होंगे आपका चेहरा वैसा वैसा बदलता जाएगा, समय के साथ बदलता है चेहरा। अब देखिएगा बचपन में चेहरा कुछ और होता है, बड़े होते चेहरा कुछ और होता है, आकार बदल जाता है। फिर जैसे जैसे आप और बड़े होते जाते हैं और बड़े होते जाते हैं, आपका चेहरा एक पर्टिकुलर टाइम के बाद थोड़ा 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 बदलता है। ये क्या है? ये चंद्रमा की कलाएं है जो बदल रहा है। इसी प्रकार से आपकी आंतरिक ऊर्जा होती है जिसे हम आत्मा कहते हैं, और आत्मा का कारक कौन? सूर्य। तो उसकी अपनी एक ऊर्जा है, वो ऊर्जा जब आपके चेहरे पे दिखाई देती है, किनके दिखाई देती थी? महात्मा बुद्ध के।
मैं सोच रहा था बोलोगे मेरे आपके दिखाई दे रही है।
ओह,
<laughs> फिर आपने महात्मा बोल दिया।
तेजस्वी लोग जो बहुत सिद्धि और बहुत वो चीजें करते हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ। तो उनके चेहरे पे आपको वो एक अलग सा तेज दिखाई देता है, है ना? वो क्या है? वो सूर्य। बुद्धि आपके नियंत्रण जो करता है वो क्या है? सूर्य। आपके माइंड को जो सही गति से पहुंचा दे सही जगह पर, वो क्या है? सूर्य है। आपका सही ड्राइवर जो है ना वो सूर्य है। चंद्रमा क्या करता है? मन को भटकाएगा। सूर्य अच्छा होगा ना, कितनी भी भटकन आएगी इंसान अपने लक्ष्य पे ही चलेगा, भटकेगा नहीं, कभी नहीं भटकेगा। तो सूर्य आपकी kundli में बहुत सारे काम करते हैं, थोड़ा थोड़ा बताती हूँ। पहले घर में अगर सूर्य बैठे हैं तो ऐसा व्यक्ति जो होता है वो बहुत टैलेंटेड होता है, ऐसा व्यक्ति जो होता है वो बहुत माइंड से काम करने वाला होता है।
ये जो हम घर की बात कर रहे हैं, ये जो kundli हमारी जब हम पैदा हुए तब वाली है या करंट स्टेट वाली?
हाँ, हमारी लग्न kundli है, ये हमारी लग्न kundli है, जो हम पैदा हुए वो लग्न kundli है।
ठीक है।
उसमें राशि कोई भी हो सकती है, ठीक है, खाने वही रहते हैं, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां आठवां नौवां दसवां ग्यारहवां बारहवां, खांचे वही रहते हैं, लेकिन उसमें राशियां बदल जाती हैं। बारह राशियां हैं तो बारह लग्न के लोग पैदा होते हैं। लगभग लगभग आप ये समझ लीजिए कि दिन के डेढ़ घंटे में एक लग्न चेंज हो जाता है अप्रॉक्स। कुछ सेकंड्स का भी रहता है और कुछ सूर्य के वही जब सूर्य उदय होते हैं उसी से फिर गणना करी जाती है उन चीज़ों की। तो लगभग लगभग आप ये मान के चलिए वहां पर कोई भी राशि आ सकती है। जैसे आप सपोज करिए कि आप सुबह पैदा हुए और मैं शाम को, तो हम दोनों के लग्न चेंज हो जाएंगे। आप, मैं दस बजे पैदा हुई हूँ, आप बारह बजे पैदा हुए, तो हमारे लग्न चेंज हो जाएंगे।
पहले घर में सूर्य है तो
जब पहले घर के अंदर सूर्य आता है तो लगभग लगभग आप ये मान के चलिए वो बहुत टैलेंटेड व्यक्ति होता है, बहुत माइंडेड होता है, वो अपनी हर चीज को बहुत दिमाग लगा के करता है। वो विषम से विषम परिस्थितियों में अपने बुद्धि से उसका हल निकाल लेता है। ऐसा व्यक्ति दिल का और आत्मा का बहुत साफ होता है, परंतु ऐसा व्यक्ति अपनों के लिए कितना भी कर ले, उसको अपनों से सपोर्ट कभी नहीं मिलता। हर चीज का प्लस और माइनस दोनों है, जितना प्लस है उतना माइनस भी है। अब दूसरी राशि अगर, अब अच्छा इसके अंदर भी अब बहुत विस्तार है। अगर हमें बताने चलूं, अब ये राशि कौन सी है जो जिसमें हम बात कर रहे हैं, अगर ये स्त्री राशि हो गई तो बात अलग हो जाएगी, अगर ये पुरुष प्रधान राशि हो गई तो बात अलग हो जाएगी। हर राशि का अपना एक वो होता है कि वो स्त्री तत्व राशि है या पुरुष तत्व राशि है, ठीक है। तो जो स्त्री प्रधान होते हैं, राशियां होती हैं, उनके अंदर जब सूर्य आ जाते हैं तो उनकी अलग चीजें आ जाती हैं, अलग कैलकुलेशन आ जाती है, और पुरुष वर्ग में आ गया तो उनकी बिल्कुल अलग आ जाती है। तो ये बहुत फिर बहुत विस्तार से चलता चला जाएगा। फिर इसके अंदर नक्षत्र आ गए, डिग्रियां आ गई, बहुत सारी चीजें होती हैं फिर, ठीक है।
ठीक है,
मैं कह रही हूँ ना, मैं सूर्य सूर्य आपको पढ़ाने चलूंगी एक महीना है पूरा। अच्छा ये और है, ये और एक महीने से याद आया, सूर्य जो होते हैं वो एक महीने एक राशि में रहते हैं और एक महीने के बाद लगभग एक महीने, अब एक महीने में कभी एक आधे दिन ऊपर भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है लगभग, लेकिन एक महीना सूर्य जो है वो एक राशि में रहते हैं। और राशि जब वो एक राशि से दूसरी राशि में जाते हैं तो वो राशि उनकी संक्रांति कहलाती है। जैसे अभी धनु राशि में तो धनु संक्रांति चल रही है, अब वो जैसे ही चौदह या पंद्रह जनवरी को वो चेंज होंगे तो वो मकर संक्रांति आ जाएगी, क्योंकि वो मकर में आ जाएंगे, ठीक है।
ठीक है।
फिर वो कुंभ संक्रांति आ जाएगी जब वो कुंभ में आ जाएंगे फरवरी में। इस तरीके से वो हर राशि में अपना एक साल पूरा बिताते हैं, व्यतीत करते हैं। अब इसके अंदर क्या है, जैसे कि दूसरी राशि के अंदर जब सूर्य बैठे होते हैं तो ऐसे व्यक्ति को आंख रिलेटेड प्रॉब्लम आती ही आती है। ऐसे व्यक्ति की kundli में उसके कुटुंब का कोई दोष लगा ही होगा, और ऐसा व्यक्ति अपने घर परिवार से जितना दूर जाकर काम करेगा उतना ही सक्सेसफुल होगा। घर के आसपास रह के काम नहीं कर सकता, घर के दूर जाके काम करेगा तो वो बहुत सक्सेसफुल होगा।
तो कहते हैं सात समुंदर पार कर लो, वही वाले लोग होते हैं।
सात समुंदर भी कर सकते हो, पर कम से कम कुछ डिस्टेंस तो रख लो, 200-500 किलोमीटर दूर तो चले जाओ तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तीसरे घर के अंदर अगर सूर्य होगा, ऐसा इंसान बहुत मनमौजी होगा, हमेशा दूसरों का सोचने वाला होगा, दूसरों के लिए पहले करेगा फिर अपने लिए करेगा। पर ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन के 38 वर्ष के बाद एक बड़ा झटका जरूर लगेगा, चाहे वो कैसा भी झटका हो, परिवार से लगे, चाहे उसको पैसे से लगे, चाहे उसको रिलेशनशिप में लगे, चाहे उसको शारीरिक लगे, एक झटका जरूर लगेगा। अब इसके अंदर लोग कहेंगे हमारे तो तीसरे घर का सूर्य, तो भाई बेटा जी आपकी बहुत सारी चीजें देखी जाएंगी, आपकी सूर्य पे दृष्टि किसकी है, मैं तो एक नॉर्मल कैलकुलेशन बता रही हूँ।
दृष्टि का मतलब क्या हुआ, कोई और भी है प्लेनेट साथ,
देखिए हर ग्रह जो है ना उसकी एक नजर होती है। आपने सुना शनि की नजर बहुत खराब है, तो शनि की नजर होती है दूसरे ग्रह घर पे। जैसे सपोज करिए कि अगर शनि आपके बैठे हैं वन नंबर में, अब वन नंबर में बैठे हैं तो वो सातवीं दृष्टि डालेंगे सात नंबर पे, यानी कि आपके पार्टनर के लिए दिक्कत करेंगे। शनि जिसको देखते हैं उसको खराब कर देते हैं, गुरु जिसको देखते हैं उसको बढ़ा देते हैं, हर हर किसी का अपना अपना वो होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, दृष्टि का मतलब होता है कि आप जहां पर बैठे हो वहां पर किसी और ग्रह की नजर नहीं पड़ रही हो, उसे दृष्टि कहते हैं। और अगर वो दृष्टि में आ गया, अब जैसे सूर्य बैठे हैं इसी पे शनि की दृष्टि आ गई, शनि की दृष्टि आ गई तो अब आप खराब, सातवीं दृष्टि आ गई तो बहुत खराब, दसवीं दृष्टि आ गई तो फिर भी थोड़ा सा आपको रिलीफ मिल जाएगा। इस तरीके से चीजें गणना की जाती हैं। हर ग्रह की अपनी दृष्टियां हैं अलग अलग, शनि की तीन है, गुरु की तीन है, इस तरीके से अपनी हर किसी की दृष्टियां हैं। ये आपके जीवन के अंदर इस तरीके से सूर्य जिस खाने में बैठते हैं उस खाने का आपको फल प्रदान करते हैं। जैसे कि सूर्य अगर आपकी kundli के अंदर सिंह राशि के आपके सप्तम में बैठ जाए, सिंह राशि उनकी अपनी खुद की राशि है और पांच नंबर आप जो राशि है वो आपके सेवेंथ हाउस में, सेवेंथ खाने में आ रही है और वहां पर ही सूर्य बैठे हैं, यानी कि आप ये मान के चलिए लगभग लगभग ऐसे व्यक्ति का जो जन्म है वो पंद्रह अगस्त के बाद होता है, पंद्रह अगस्त से लेके पंद्रह सितंबर के बीच में होता है ऐसे व्यक्ति का जन्म।
मतलब क्या हुआ?
उसके अगर ऐसा लग्न आ जाए जहां पर उसके सप्तम के अंदर जो है सिंह राशि आ गई, तो ऐसे व्यक्ति को बहुत समझदार, बहुत माइंडेड, बहुत इंटेलिजेंट पत्नी प्राप्त होती है। बुध का कॉम्बिनेशन साथ में आ गया तो बहुत हायर पोस्ट पर बैठी हुई सरकारी नौकरी की औरत प्राप्त होती है, राज्य से भी नहीं सरकारी नौकरी की लेडी प्राप्त होती है, जो बहुत अच्छी पोस्ट पर होगी लेकिन सरकारी नौकरी में होगी।
मैं अपने बाप से लेके आ रहा हूँ आपको, फोर्थ हाउस पे थे हम। अगर एक बार कर दो ना, मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ सबको।
अच्छा, हमें पूरे हाउस करने हैं?
इस टाइम नौ से ऊपर का टाइम हो चुका है और बाहर बहुत धुंध हो रही है तो इसलिए हम ज़्यादा लंबा सेशन एक्सटेंड नहीं कर पा रहे, पर मैं इनका टाइम मतलब मैं इनको ज़्यादा लंबा भी नहीं खींचना चाहता हूँ, बहुत दूर जाना है इनको, तो हम थोड़ा क्विक करेंगे।
फोर्थ हाउस में अगर सूर्य होगा तो माँ बाप के लिए थोड़ा कष्टकारी होगा। फोर्थ हाउस में सूर्य होगा तो ऐसा व्यक्ति जो है वो दिन की जगह रात्रि में जागृत ज्यादा होगा। फोर्थ हाउस का सूर्य होगा तो ऐसे व्यक्ति को अपने बलबूते पे बहुत कम उम्र में कमाने का मौका मिल जाएगा, वो स्वयं खुद को बहुत कम उम्र में बना के खड़ा कर लेगा। पंचम हाउस के अंदर अगर सूर्य होगा तो ऐसे व्यक्ति को अपने पिछले जन्म से पुण्य बहुत प्राप्त हुए होंगे। ऐसे व्यक्ति के साथ में बहुत सारी दुआएं, बहुत सारे आशीर्वाद काम करेंगे। ऐसे व्यक्ति को अपने फादर हाउस से, अपने पिता के घर से, अपने दादा के साइड से कोई ना कोई एक पितृ का आशीर्वाद बहुत जबरदस्त काम कर रहा होगा जो उनको हमेशा हर विषम परिस्थिति में भी सेव करेगा। ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ के 45 वर्ष में अकस्मात कुछ बहुत बड़ा पा लेता है। अगर छठे घर के अंदर सूर्य बैठे हैं तो ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन के अंदर कभी भी अपने सोचे हुए विचारों को पूरा नहीं करना चाहिए। बिना किसी के एडवाइस के उसको कोई काम नहीं करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को अपनी kundli का सही विश्लेषण करवाने के बाद ही व्यापार में जाना चाहिए, वरना उसे नौकरी करनी चाहिए। सप्तम में बैठा हुआ सूर्य आपको पत्नी तो बहुत अच्छी दे देगा, इंटेलिजेंट दे देगा, पैसे कमाने वाली दे देगा, लेकिन आपकी मैरिड लाइफ को डिस्टर्ब करे। अष्टम के अंदर अगर सूर्य बैठे हैं तो ऐसे व्यक्ति को अपने ससुराल की तरफ से कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से प्रताड़नाएं बहुत मिलेंगी। ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन के अंदर बहुत सारी चीजों के लिए संघर्ष बहुत करना पड़ेगा। पर ऐसे व्यक्ति की इंटेंशन और इंट्यूशन, इंटेंशन भी और इंट्यूशन भी दोनों बहुत अच्छी होंगी। ऐसा व्यक्ति हमेशा अपने साथ के लोगों की उन्नति को सोच के चलता है, उनके बारे में सोच के चलता है, वो बहुत क्लियर हार्टेड व्यक्ति होता है। नवे घर के अंदर अगर किसी का सूर्य बैठा है तो ऐसा बहुत धार्मिक इंसान होना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को जीवन के अंदर हमेशा ईश्वर का आशीर्वाद मिलना चाहिए, लेकिन आपका आचरण अच्छा होना चाहिए। ये नहीं कि आप सुबह बारह बजे सो के उठ रहे हैं, फिर तो गया बर्बाद। आपको जो मिला है ना पुण्य अपने पितरों से, अपने पूर्वजों से, अपने इष्ट से, वो सब खत्म हो गया। अगर आपके नवे घर के अंदर सूर्य बैठे हैं तो ये आपको जीवन के अंदर स्लोली स्लोली प्रोग्रेस देते हैं, लेकिन प्रोग्रेस बहुत देते हैं। अगर आपके दसवें घर के अंदर सूर्य बैठे हैं तो जो काम आपके पिता कर रहे होंगे वो काम आप कभी नहीं करेंगे। और अगर यहाँ पर किसी नीच ग्रह की दृष्टि है या यहाँ पर कोई ऐसा इनका शत्रु बैठा हुआ है जो इनके साथ में बैठ गया तो इनको दिक्कत देगा सूर्य के साथ में, जैसे कि राहु बैठ गया तो बहुत दिक्कत देता है, ग्रहण बना देता है। अगर यहाँ पर राहु, मंगल और सूर्य तीन एक साथ बैठ गए दसवें घर के अंदर, तो ऐसा व्यक्ति वो काम कभी भी नहीं कर पाएगा जो उनके पिता ने किया। वो कितनी भी कोशिश कर ले, अगर पिता सरकारी नौकरी में है तो उनकी सरकारी नौकरी नहीं लग सकती।
पापा का बिजनेस है तो भी नहीं कर सकते।
अगर पापा का बिजनेस है तो वो बिजनेस उनको नहीं फलेगा। अगर इसी कॉम्बिनेशन के अंदर इन्हीं के फादर की kundli के अंदर शनि और राहु का कॉम्बिनेशन फिफ्थ हाउस में है तो आप एक और कमाल देखिए, ऐसा व्यक्ति उनके पिता के लिए तो बहुत भाग्यवर्धक हो जाता है, मतलब उसके जन्म के बाद पिता राइज ही राइज, राइज ही राइज, राइज ही राइज करता है। और ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में कभी कुछ नहीं कर पाता, हमेशा दूसरों पर आश्रित रहता है, ऐसे हाथ फैलाता रहता है। कुंडली का कॉम्बिनेशन गजब होता है।
मतलब लॉजिकली फादर और बच्चों की दोनों ही कुंडली साथ में देखनी चाहिए सर।
वैसे तो हर इंसान की कुंडली के अंदर उनके फादर मदर की कुंडली होती ही है, पता लग जाता है। अगर कोई अच्छा astrologer है ना तो वो अपने आप ही कैलकुलेशंस निकाल लेता है, जरूरत नहीं होती। पर कई बार ऐसा होता है कि आ जाती है फैमिली के एक साथ में कि फादर ने भी दे दी, बेटे ने भी दे दी, तो फिर चीजें कहीं ना कहीं कंबाइन हो जाती। सूर्य अगर आपके ग्यारहवें घर में बैठा है, ग्यारहवां घर का मजा ये है कि उसके अंदर तो पापी ग्रह भी जाकर बढ़िया आपको रिजल्ट देते हैं। ग्यारहवां ही एक ऐसा घर है पूरी कुंडली में जहां पर खराब से खराब ग्रह जाकर भी, नीच का ग्रह जाकर भी, शत्रु राशि का ग्रह जाकर भी आपको वहां पर बहुत अच्छे रिजल्ट दे देता है। तो सूर्य अगर यहाँ बैठ जाता है तो ऐसा इंसान अपने जीवन में लाभ बहुत कमाता है, यश मान प्रतिष्ठा बहुत पाता है। ऐसा व्यक्ति हमेशा लोगों के द्वारा पूजा जाता है, ऐसा व्यक्ति हमेशा लोगों की नजरों में रहता है, ऐसे व्यक्ति को लोगों से प्यार बहुत मिलता है। लेकिन ऐसे व्यक्ति की अपने पिता के साथ कभी भी सहमति नहीं रहती। पिता चलेंगे पूरब तो वो चलेगा पश्चिम। बारहवें घर का सूर्य अगर किसी व्यक्ति के कुंडली में है तो ऐसे व्यक्ति को बहुत जबरदस्त पावर प्राप्त होती है, देवीय शक्तियां बहुत होती हैं ऐसे व्यक्ति के अंदर। ऐसे व्यक्ति को बहुत जल्दी चीजें अनुभव हो जाती हैं, ज्ञात कर लेता है ऐसा व्यक्ति, पहले समय पूर्व चीजें ज्ञात कर लेता है। अगर यहाँ पर उसके साथ कुछ और अच्छे ग्रहों का कॉम्बिनेशन बन जाता है तो ऐसा व्यक्ति विदेश में बहुत नाम कमाता है, विदेश से बहुत पैसा कमाता है। अगर बारहवें घर का सूर्य है तो ऐसे व्यक्ति को थोड़ा सा अपने सिर को हमेशा बचा कर रखना चाहिए, उसको सिर से रिलेटेड दिक्कतें आती ही आती हैं। पर मैं फिर वही कह रही हूँ, ये सारे के सारे कॉम्बिनेशंस आपको तब समझ में आएंगे जब आप बाकी के नौ ग्रहों को समझेंगे और नौ ग्रहों के साथ इनको आप एक दूसरे के साथ कंबाइन कर पाएंगे।
तो अभी एक छोटा सा असाइनमेंट दे रहा हूँ, अपनी कुंडली निकालो, अगर बनवा रखी है तो, नहीं बनवाई तो ऑनलाइन वाले भी यूज़ कर सकते हैं, है ना।
हाँ हाँ, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं।
हाँ, तो ऑनलाइन करो और देखो आपका सूर्य कौन से घर में बैठा है, नीचे कमेंट में के अंदर बताओ।
जब आप अपनी कुंडली बनाते हैं तो उसके अंदर आप प्रॉपर डिटेल्स डाला करें। जैसे आपने अपना डेट ऑफ बर्थ डाला, फिर आपने अपना टाइम ऑफ बर्थ डाला और फिर आपने अपना प्लेस ऑफ बर्थ डाला, तो प्रॉपर डिटेल्स डालिए तो आपको मजा आएगा, तब आपके सामने चीजें क्लियर आएंगी।
तो अब
अगर आपने प्लेस भी नहीं डाला ना, सपोज करिए कि आप वहां पर एक पर्टिकुलर कोई भी जगह लिखी होती है, आपने वही लिखा छोड़ दिया, तो भी आपकी कुंडली चेंज हो जाती है।
लोकेशन का तो इम्पोर्टेंट है ही। तो ऑडियंस का एक ही क्वेश्चन ले गया।
हेलो मैम, मेरा नाम जय श्री कृष्णा, मेरा नाम बादल है।
जय श्री कृष्ण।
मैंने आपको अपनी कुंडली दी है तो आप बताइए।
बादल जी, आपकी कुंडली पहले तो मैं एक चीज़ बताऊं, बहुत अच्छी है, ठीक है, लेकिन आपकी कुंडली के अंदर स्ट्रगल बहुत रहने वाला है। आपको जीवन के अंदर उतार चढ़ाव बहुत मिलेंगे और देखिए, सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको बता दूं, चाहे आप अभी से स्टार्ट करें, चाहे आप और पाँच साल बाद चालू करें, आपको आना अकल्ट फील्ड में ही है, jyotish की लाइन में। आपको बहुत इसके अंदर आगे नाम भी मिलेगा, आप इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें भी कर पाएंगे, क्योंकि आपकी kundli अपने आप में इतनी सॉलिड आपको सपोर्ट करती है। आप किसी के लिए भी रैंडमली जो भी बोल देंगे वो बात उसके साथ हो जाएगी।
यस, ये तो है, हो जाता है।
इस चीज को बढ़ाइए। आपकी kundli साधना की kundli है। देखिए, एक क्या होता है, एक होता है इंसान पढ़ने वाला कि वो पढ़ के किसी चीज को कर पा रहा है, जैसे पूरी astrology उसने पढ़ी और पढ़ने के बाद वो प्रिडिक्शंस दे रहा है। एक व्यक्ति होता है ऐसा जो रैंडमली किसी चीज को बोल देगा देख के, भाई देखना आगे बचना, आपके पेट में कोई दिक्कत होने वाली है, और थोड़े दिन बाद पता चला कि उस व्यक्ति के साथ सच में वो चीज होने लग गई। ये होती है अंदर से आपकी आत्मा से निकली हुई वाणी। ये सिद्धियों से, साधनाओं से और ज्यादा आप अच्छी कर सकते हैं। पर देखिए, आप चूंकि सरदार हैं तो मैं आपको अब ये नहीं कह सकती कि आप हमारे देवी देवताओं का वो करिए, बट ये तो यूनिवर्स आपको ऑटोमेटिकली ही ले आएगा।
एक चीज़ मैं बताता हूँ, मैं बाय बर्थ सरदार नहीं हूँ, मैं पंजाबी हूँ। आफ्टर मैरिज मैंने ये फॉलो किया है।
ओके, ठीक है,
बाय बर्थ मैं बीइंग अ पंजाबी रहा हूँ, वैसे नॉर्मल मोना। शादी के बाद आ, मैंने बेसिक पूरा फिजिकल में आया हूँ।
इन्होंने कोई फेसबुक का पेज भी शुरू किया है, वो भी इसी के ऊपर है?
नहीं नहीं, वो तो दूसरे पे।
अच्छा, मुझे लगा वो भी गुरबानी टाइप से।
नहीं नहीं है, वो भी डिवोशनली बट नॉट गुरबानी, वो गुरुजी टाइप पे है।
तो जैसे ये है तो ये भी ऑकल्ट में आ गए हैं, मतलब ये आ गए,
हाँ, है डिवोशनली, है डिवोशनली।
बिल्कुल आप, हाँ हाँ, तो आ गए ना आप धार्मिक काम में आ गए ना।
मतलब ऑकल्ट जरूरी नहीं है कि आप इसमें घुसो, आप धार्मिक काम से रिलेटेड करो।
अकल्ट, अकल्ट इनकी kundli अकल्ट में पढ़ी लिखी अकल्ट kundli नहीं है। आप मेरी बात को क्लियरली समझिए। आपकी kundli के अंदर आपको ये संजोग मिलता है कि आपको चीजें डायरेक्ट प्राप्त होंगी। जैसे मैं कहती हूँ, मैंने तो पढ़ाई लिखाई भी कर ली, मैंने तो पीएचडी भी कर ली astrology में, लेकिन अगर आप इनिशियल लेवल पे मुझे देखें तो मुझे चीजें ठाकुर जी से ही प्राप्त होती है। और आज भी मैं kundli बहुत साइड में रखती हूँ। आप मेरे घर आएंगे मैं आपकी kundli नहीं खोलूंगी, आप मेरे सामने बैठेंगे मैं आपको धड़ाधड़ धड़ाधड़ चीजें ऐसे ही बताने लगूंगी। तो वो मेरे ठाकुर जी की कृपा है मुझ पे। आपकी kundli के अंदर भी आपके ऊपर ये कृपा आ रही है, एक चीज। दूसरी चीज, आपकी kundli के अंदर आपका वीनस जहां बैठा है, आपका शुक्र जहां बैठा है, एक तो ये अपनी ही राशि को लेकर बैठा है और दूसरा आपको टेंथ हाउस में लेकर बैठा है। तो आपको जो भी मल्टीमीडिया का काम है उसके अंदर आप जितना ग्रेसफुली उसे दिखा पाएंगे, छिछोरा काम नहीं, ऐसा काम जो लोगों को थोड़ा सा टच करे, ऐसी चीजें जो लोगों के सात्विक उसको बढ़ाए, सात्विकता को, तो ऐसा काम आपको बहुत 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 नाम भी देगा, पैसा भी देगा, तरक्की भी देगा। एक चीज और, आपको कोई ना कोई बंधन या आपके घर में कोई ना कोई चीज आपकी मदर के घर से खराब होती हुई मुझे दिखाई दे रही है, आपके ननिहाल पक्ष से।
जैसे मतलब कैसे ख़राब इन द सेंस?
जैसे कि आपके लाइफ में मैंने बोला स्ट्रगल बहुत है, ठीक है, आपके काम बनते बनते कहीं ना कहीं अटक रहे हैं, आपका लोगों के साथ रिलेशन इनिशियल स्टेज पे बहुत अच्छा चलता है, उसके बाद एक बात उस पे आके पता ही नहीं चलता वो आपकी लाइफ से कैसे खत्म हो जाते हैं। ये जो हर्डल्स हैं, ये जो दिक्कत है, ये जो बार बार आपको किसी ना किसी तरीके से हर्ट हो रहा है, मेंटली, फिजिकली या फाइनेंशियली, किसी भी तरीके से आपको जो हर्ट हो रहा है, इसका जो रिलेशन है ना, ये आपके ननिहाल से आ रहा है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आप अपनी मदर से कोई भी लाइट कलर का एक कपड़ा ले लेंगे, लाइट पिंक ले लेंगे, ऑफ वाइट ले लेंगे, जो भी उनके पास लाइट कलर का कपड़ा होगा वो आप उनसे ले लेंगे। और लेने के बाद आप उसके अंदर पांच मुट्ठी साबुत चावल रखेंगे और इसे आप अपने घर के नॉर्थ में प्लेस्ड कर देंगे। ये आप करेंगे तो आपकी लाइफ की हर्डल्स भी खत्म होंगी, आपकी लाइफ की प्रॉब्लम्स भी धीरे धीरे खत्म होने लगेंगी और आपको काफी बरकत भी मिलने लगेगी। अब अगर मैं आपकी kundli को बहुत विस्तार से देखने चलूं, आगे आगे चीजें बताने चलूं, तो देखो आपके घर का जो साउथ वेस्ट पार्ट है ना, वो कहीं ना कहीं आपके घर की एनर्जीज को डिस्ट्रैक्ट कर, वहां पे पर्टिकुलर क्या है आप देखिएगा, मुझे बताइएगा, मैं आपको उसका सॉल्यूशन बताऊंगी।
इनका जो सूर्य था वो किस हाउस में था?
सूर्य इनका बैठा हुआ है सेकंड राशि में, लेकिन दसवें भाव में आपके साथ, लेकिन वो चीज लागू नहीं हो रही है जो दसवें घर के सूर्य के साथ मैं बताई, क्योंकि यहाँ पर वीनस भी है साथ में और वो उसका स्व राशि का घर है। तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छा कहीं ना कहीं सपोर्ट आपके पैतृकों से मिल जाएगा, परिवार से मिल जाएगा। एक चीज और हमेशा याद रखिएगा, आपको हमेशा अपने राइट साइड को प्रोटेक्ट करके चलने की जरूरत है। आपको जब भी कोई चोट लगेगी, आपको जब भी कोई तकलीफ आएगी, आपकी बॉडी के राइट साइड पर आएगी।
हाँ, मेरा मोस्टली राइट में ही टांग भी लगती है ज़्यादातर।
अभी मैंने कैसे निकाला? <laughs> नहीं, जादू नहीं है, कोई जादू नहीं है बेटा, पूरा पूरा का पूरा साइंस है, पूरा की पूरी मैथमेटिक्स है।
जादू।
आपकी kundli में आपका राहु जिस जगह पे बैठा हुआ है वो आपके राइट घर को इफेक्ट कर रहा है, मतलब आपकी बॉडी के राइट पार्ट को इफेक्ट कर रहा है। तो आपको जब भी फिजिकल हार्म होगा वो राइट साइड पे ही होगा। आपको अपनी लाइफ में हमेशा बच के रहना है के नाम के लोगों से, वी नाम के लोगों से और वाई नाम के लोगों से।
उनकी बीवी इस नाम से। नहीं, मेरा सेम इनिशियल है, बादल और बलप्रीत सेम है।
तो आपको इन तीन अक्षरों से हमेशा बच के रहना है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपके लिए या तो आपका नुकसान कर जाएंगे या कहीं ना कहीं आपके लिए दिक्कत करेंगे। आपको जब भी लाइफ में प्रोग्रेस मिलेगी उसमें कहीं ना कहीं एम नाम के व्यक्ति का रोल बहुत अच्छा रहेगा, ये आपको हमेशा याद रखना है।
आप कोई भी काम अपने जीवन का, जब भी कोई नया काम करो या कोई भी नया काम आप स्टार्ट करने जा रहे हो या किसी नए डील पे जा रहे हो, कोई भी चीज़ जो आपको लगता है आपकी लाइफ के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, छोटी छोटी चीज़ें नहीं कहूँगी मैं, है ना, कि अब मैं बैंक अकाउंट ही खुलाने जा रहा हूँ तो भी मैं ये चीज़ देख रहा हूँ, नहीं। इंसान को astrology पे भरोसा रखना चाहिए, लेकिन अंधविश्वासी नहीं होना चाहिए कि अब हर चीज़ में ही astrology को लाएंगे, नहीं। कुछ बड़ा आप अपनी लाइफ का करने जा रहे हो तो आपको हमेशा उसकी शुरुआत वेनसडे से करनी है। बुधवार आपके लिए हमेशा भाग्यवर्धक दिन रहेगा। वैसे तो आप सरदार हैं, आप ना दाढ़ी कटवाएंगे ना आप अपने बाल कटवाएंगे। अगर आप नहीं होते तो मैं आपको कहती कि आपको बुधवार के दिन ये दोनों काम नहीं करने। अब आपको मैं एक चीज़ और बताती हूँ, आपने जो ये करा है ना कि अपने केश रख लिए, दाढ़ी रख ली आपने, ये आपने बहुत अच्छा करा है। आपने अपने दो ग्रहों को मजबूत कर लिया, आपके केश बड़े और उसके ऊपर आपकी जो ये पग, हाँ पगड़ी आ गई, इससे आपके पंचम में बैठा हुआ राहु आपको बहुत इफेक्ट दे गया। अब आप जो भी कार्य करेंगे उसमें धर्म का कहीं ना कहीं आपके साथ रोल जुड़ गया। आप जो भी काम करेंगे ना वो धार्मिक चीजों से कहीं ना कहीं आपको जोड़ के चलेगा ही चलेगा, एसोसिएट करके ही चलेगा। और आपने जो ये केश बढ़ा लिया और आपने जो ये दाढ़ी बढ़ा ली, इससे आपके लग्न का बैठा हुआ गुरु मजबूत हो गया। और गुरु बैठा कहाँ पर है इनकी kundli के अंदर? सूर्य के घर में। तो अब क्या हो गया, ऑटोमेटिकली सूर्य अच्छा हो गया। जब से आपने ये रखा होगा ना, तब से आपके परिवार में आपके पिता या पिता तुल्य जो लोग होंगे वो आपकी एडवाइस को या आपकी बात को अहमियत दे रहे होंगे, उससे पहले वो सुनते भी नहीं होंगे।
बहुत सारे astrologer ना पहले डराते हैं,
डरना किस चीज से है?
इससे ठीक करो, इससे ऐसे ठीक करो, ये पहन लो, वो पहन लो। उसके बाद ना फिर मन करता है कि यार अब जाए किसी के पास या ना जाए। तो थोड़ा सा मैंने यूट्यूब देख के आपके बारे में पता लगा तो मैंने कहा चलो आज मिल के आते हैं मैम से।
वैसे तो देखिए कहने वाले तो मेरे बारे में भी बहुत कुछ कहते हैं। हाँ, मैं आजकल बहुत अमीरों के astrologer हो गई हूँ, पर जो इनिशियली आपके बगल में बैठा है इससे पूछो, मैं बहुत अच्छे दिल से लोगों की कुंडलियाँ देखती हूँ। मेरे साथ सबसे अच्छी चीज़ पता है क्या है? मुझे प्यार है अपने काम से, मुझे अपने काम से ना बहुत प्यार है। तो मेरे को ऐसा लगता है मेरे पास आने वाला इंसान, उसे मैं तोड़ू नहीं। मेरे अपने कुछ ग्रह बहुत अच्छे हैं जो मुझे बहुत बोल्ड बनाते हैं, जिन्होंने मेरी बहुत विषम परिस्थितियों में मुझे जिंदा रखा है, मुझे खड़ा रखा है, मुझे टूटने नहीं दिया है। तो मैं ये चाहती हूँ कि जो चीज़ आप मेरे पास आए हो, सपोज करिए आप मेरे घर आते हैं, मेरे घर के अंदर कोई चीज़ बहुत पॉजिटिव है तो मैं वही चीज़ तो आपको दूंगी ना। आप मुझसे कुछ तो लेके जा रहे हैं ना, तो वो पॉजिटिविटी ही मैं देने का काम करती हूँ। अब मैं आपको डराऊंगी, मैं आपको और नकारात्मक करूंगी, तो मेरे जो अच्छे पॉजिटिव ग्रह है वो भी तो कहीं ना कहीं नकारात्मक होंगे, क्योंकि मैं काम गलत तरीके से कर रही हूँ। हाँ, फैक्ट ऑफ लाइफ बताऊंगी। जैसे मैंने आपको बताया आपको इन नामों से बचने की ज़रूरत, मैंने आपको बताया कि इस समय तक आपको अपने ग्रहों को लेकर थोड़ा सा बचना है, उसके बाद आपका काम अपने आप हो जाएगा। तो फैक्ट ऑफ लाइफ पर काम करिए, आप इंसान को सच बता दीजिए कि ऐसा होने वाला है, ये चीज। बहुत सारी कुंडलियां ऐसे लोग ऐसा सोचते हैं कि हम क्यों बताएं, पर मुझे ऐसा लगता है कि अगर मुझे ज्ञात है, मुझे मालूम है कि ये नहीं होना मतलब नहीं होना, तो मैं बहुत स्पष्ट वक्ता हूँ, मैं साफ बोलती हूँ नहीं होगा ही नहीं, अब आप कुछ मर्जी कर लो होगा ही नहीं। तो डरने का काम astrology है ही नहीं। astrology तो ताकत है बेटा बहुत बड़ी, जिसके ऊपर ईश्वर की बहुत बड़ी कृपा है। मेरे ठाकुर जी jyotish के माध्यम से तो मरते हुए को जिंदा कर सकते हैं, इतनी बड़ी ताकत है हमारे हाथ में। तो इतनी इतनी बख्श दी है ऊपर वाले ने, हमारे गोविंद ने हमको इतना संभाला है, हमारे हाथ में वो बख्श दिया, हमारी आंखों में, हमारे सिर में हमको इतनी ताकत से हमको प्रदान करा है कि हम चाहे ना तो हम किसी को बिल्कुल गिरते हुए व्यक्ति को खड़ा कर सकते हैं, और खड़ा क्या हम उसको हवा में उड़ा सकते हैं, हम उसे इतना बल दे सकते हैं। जितने डिप्रेस्ड लोग होते हैं, जब सुशांत सिंह जी की जब डेथ हुई थी तो मैं अपने बच्चों को यही बोलती थी, मैंने लाइव में आकर भी यही बोला कि ठाकुर जी एक बार, हालांकि मैं सेलिब्रिटीज़ की kundli नहीं देखती, मैं आपको सच बता रही हूँ, मेरी kundli अलाउड नहीं करती, तो मैं नहीं देखती सेलिब्रिटीज़ की kundli. जब उनके साथ ऐसा हुआ तो मैंने अपने लाइफ में भी बोला, अपने बच्चों को भी बोला कि एक बार तो ठाकुर जी मुझे मौका दे देते कि मैं इनसे बात कर लेती तो शायद ये ये कदम ना उठाते। तो जब भी कोई ऐसा व्यक्ति मेरे सामने या मेरे पास में आता है तो मुझे लगता है कि jyotish में ताकत है किसी नेगेटिव को पॉजिटिव करने की। जो ऑलरेडी आपके पास नेगेटिव होके आ रहा है उसको और नेगेटिव करके क्या मिलता है? मजा तो तब है जब आप जीरो को हीरो बनाए, तब माने कि आप बहुत अच्छे astrologer हैं। जीरो को और माइनस जीरो बनाने ये तो मेरे को नहीं लगता कि कोई अच्छे astrologer की निशानी है। जैसे मैं आपको अभी बोल रही थी कि कोई किसी चीज में ऑलरेडी ताकत है तो हम उस चीज को छेड़ ही क्यों रहे हैं। kundli में एक ग्रह खराब है, दो ग्रह खराब है, तीन ग्रह खराब है, चार ग्रह खराब है, बाकी के भी तो ग्रह अच्छे होंगे, एक ही ग्रह अच्छा होगा, क्या पता वो एक इकलौता ग्रह आपके बाकी ग्रहों के ऊपर हावी हो जाए। फिर वही कहूंगी, बुरा जो देखन मैं गई बुरा ना मिलिया कोई। <laughs>
बस मुझे अपने बारे में जानना है।
सबसे पहली चीज तो ये है, मन में भटकाव बहुत है, मन विचलित बहुत है, मन के अंदर बहुत सारी चीजें हैं जो हम चाहते हैं कि हमारी हो जाए, लेकिन उसके लिए रास्ता क्या होगा, करेंगे कैसे, ये पता नहीं।
राइट।
दूसरी चीज ये है कि आपके घर के अंदर आपके आ, पुराने फादर या फादर के फादर या फादर की मदर या बुआ चाचा ताऊ के, आपके घर के अंदर ना एक चीज़ बहुत कॉमन रही है कि कहीं ना कहीं आपके घर में जो मेल है उनको ब्रेन सिर से रिलेटेड कोई ना कोई दिक्कत आती है।
अभी तक तो ऐसा शायद नहीं है बाकी।
आप पूछ के देखिएगा, उनको कहीं ना कहीं सिर से रिलेटेड दिक्कत रहती है कि या तो उनका सिर बहुत दर्द करता है हमेशा रेगुलर, एक तो ये होता है कभी कभी करता है, एक होता है किसी का सिर बहुत कमज़ोर होता है रेगुलर सिर दर्द करता है, या एक होता है कि पर्टिकुलर सबको बचपन में सिर में चोट ज़रूर लगी है।
अब ऐसा हर किसी के साथ नहीं होता। बचपन में मुझे सिर में चोट एक उम्र के बाद लगी है, एक एज के बाद। आपकी kundli के अंदर ऐसा चीज है कि वो आपको कहीं ना कहीं ये चीज दिखाता है। तो अपने घर के जो बड़े मेल मेंबर्स हैं ना, उनसे ये बात आप टैली करिएगा।
एक्चुअली फादर फादर से ऊपर जो दादाजी वो तो जब पापा दो साल के थे तभी एक्सपायर हो गए थे।
ठीक है, तो पापा से पूछिएगा, फिर पापा के कोई भाई बंद होंगे उनसे पूछिएगा कि आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ बचपन में हुआ। दूसरी चीज ये है कि देखिए आप ना दिल के तो बहुत साफ है, बहुत क्लियर है, हमेशा दूसरों के लिए अच्छा ही करके चलना चाहते हैं, हमेशा अच्छा सोचते हैं लोगों के लिए। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि आप जिस तरीके से काम करते हैं या आप जिस तरीके से उनके लिए चीज़ें करते हैं वो उनको हजम नहीं होती। कहने का मतलब ये है, लोग आपके करे हुए से सेटिस्फाइड नहीं हो पाते। आप ना गौ माता को अपने हाथ से बेसन की रोटी खिलाना चालू कर दो, आटे के अंदर बेसन डाल के आप गौ माता को खिलाना स्टार्ट कर दो। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, अगले साल आपकी लाइफ के अंदर एक टर्न आने वाला है। या तो आपको कोई ऐसा दोस्त मिलेगा या आपको कोई ऐसा पार्टनर मिलेगा अपनी लाइफ के अंदर जिसके साथ जुड़कर आप कोई नई दिशा या नई चीज आरंभ करोगे। पैसे मत लगा के करना, वरना खराब हो जाएगा। बिना पैसे के जो काम कर सकते हो, आपकी kundli में पैसे लगाकर पैसे कमाना है ही नहीं। आपको थोड़ा सा अपनी लाइफस्टाइल के अंदर कैसे भी करके, है ना, आपको सूर्य तत्व की चीजों को लाने की जरूरत है। जैसे कि आप तांबे के ग्लास में पानी पिया करो, सुबह अर्ली उठा करो, ज्यादा देर तक मत सोया करो, सुबह अर्ली उठा करो। और आप जितना ज्यादा हो सके अपने से बड़े बुजुर्गों के लिए कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चीजें करते रहा करो। जरूरी नहीं है वो आपके घर परिवार के लोग हों, आपको जहां भी कोई अपने से बड़ा बुजुर्ग दिख जाए, आप उनके लिए जो भी उस समय कर पाए, उन्हें पानी पिला पाए, उन्हें खाना खिला पाए, उन्हें कोई और चीज़ ला के दे पाए, फ्रूट्स दे पाए, जो भी आप कर पाए आप उनके लिए करा करो। एक हनुमान जी का पूजन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
थैंक यू, आपने सबके क्वेश्चन के आंसर भी दिए लेट होने के बावजूद।
कोई बात।
तो उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। हमने कोशिश करी है हम एक प्लेनेट को कवर कर पाए। नेक्स्ट प्लेनेट कौन सा होना चाहिए आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं। और ऑर्डर मत बोलना, हम ऑर्डर में नहीं चलेंगे, हम रैंडमली चलेंगे।
हाँ।
ठीक है, हम रैंडमली चलेंगे। नीचे कमेंट में बताओ जो ज़्यादा आएगी हम अगला उसके ऊपर करेंगे। तो इसी के साथ ये वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।